हिंदी में UPSC की तैयारी से संबंधित प्रोग्राम्स को देखने के लिए सब्सक्राइब करें StudyIQ IAS हिंदी। नमस्कार, polity की M. Laxmikanth की किताब की इस सीरीज में आपका स्वागत है। मैं हूं amrit upadhyay. दो एपिसोड हम ऑलरेडी कर चुके हैं, अगर आपने नहीं देखा है तो जाके देख लीजिए। तीसरा एपिसोड है, अगर आपने पहले नहीं देखा है तो इसको देख सकते हैं, क्योंकि हम इसमें एक नया चैप्टर शुरू कर रहे हैं और ये चैप्टर किताब की, M. Laxmikanth किताब की जो का पहला जो चैप्टर है वो है। और पहला चैप्टर क्या है? संवैधानिक ढांचा के अंतर्गत ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। किताब में क्या किया गया है? भाग बनाए गए हैं। तो भाग एक है संवैधानिक ढांचा और उसके अंदर चैप्टर्स दिए हुए हैं। तो पहला चैप्टर है ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। किसकी ऐतिहासिक पृष्ठभूमि? संविधान बनने तक की ऐतिहासिक पृष्ठभूमि क्या है। उसमें भी दो हिस्से देखते हैं हम, एक कंपनी का शासन और एक क्राउन का शासन। तो हम आज जो करेंगे वो कंपनी का शासन है, ठीक है। लेकिन पिछले एपिसोड में हम कहां पर थे, छोटा सा रिकैप करेंगे और कुछ पॉइंट्स रह गए थे उसको हम आज कंसिडर करेंगे। पिछली बार हमने पिछले एपिसोड में देखा कि संविधानवाद क्या है। संविधानवाद दरअसल सरकार के पास असीमित शक्तियां नहीं होनी चाहिए, इस सिद्धांत पर आधारित एक कॉम्प्लेक्स विचारों का एक समूह है, ठीक है। अब जब संविधानवाद का मतलब यह हुआ कि सरकार के पास असीमित ताकत नहीं होनी चाहिए, इसका मतलब यह हुआ कि सरकार के पास ताकत सीमित होनी चाहिए, मतलब सीमित सरकार की अवधारणा आई। और सीमित सरकार का मतलब है कि सरकार पर कुछ सीमाएं आरोपित करनी होंगी, जो कौन करता है? संविधानवाद करता है। तो सीमाएं आरोपित करने के लिए कुछ टूल्स होंगे और वो टूल्स हमने देखे। पहले विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ, जो कि डायसी ने दिया। इसके अपवाद भी हमने देखे कि हूबहू जो डायसी ने कहा उसको इंप्लीमेंट नहीं कर सकते, इंडिया के संदर्भ में तो बिल्कुल नहीं कर सकते। तो हमने इसके कुछ एक्सेप्शंस देख लिए। इसी तरह मॉन्टेस्क्यू की का एक विचार था शक्ति का पृथक्करण सिद्धांत, Separation of powers, जिसका मतलब सीधे सीधे था कि कानून बनाने वाली संस्था कार्य विधायिका हो गई, कानून को इंप्लीमेंट करने वाली संस्था विधायिका हो गई, और उस पर जो न्यायपालिका है जो कि विवादों का निपटान करेगी, निर्वचन करेगी और न्यायिक समीक्षा करेगी। ये सारी चीजें हमने देख लिया, फिर इसके अपवाद को भी देख लिया। अब हम थोड़ा सा आगे बढ़ें कि संविधानवाद के और क्या-क्या टूल हो सकते हैं, उपकरण हो सकते हैं, मतलब सरकार को सीमित करने के लिए और क्या-क्या उपकरण होंगे। भाई पहला उपकरण तो ये है कि अधिकारों की गारंटी अगर नागरिकों को दीजिएगा तो सरकार सीमित हो जाएगी। कैसे?
जैसे आपको कहा गया कि ये आपके अधिकार हैं, इसको आपका, आपकी सरकार छीन नहीं सकती, राज्य छीन नहीं सकता। तो राज्य अगर नहीं छीन सकता, इसका मतलब राज्य पर एक लिमिटेशन दे दिया गया है। या राज्य को कहा गया कि नागरिकों के ये ये अधिकार हैं जो आपको हर हाल में मुहैया कराना ही कराना है, इसमें कोई इफ बट नहीं है, तो वो क्या होगा, एक लिमिटेशन है, गवर्नमेंट पर एक सीमा है। ठीक है, जैसे आपको प्राण और दैहिक स्वतंत्रता की आज़ादी है, अगर अधिकार है आर्टिकल 21 में, या फिर अभिव्यक्ति का अधिकार है 19, आर्टिकल 19 में के सब क्लॉज में, तो कहने का मतलब कि जो अधिकार दिए गए हैं वो भी एक तरीके से क्या है, वो एक तरीके से सरकार को सीमा में बांधते हैं, सीमित करते हैं। ठीक है, इसलिए मैंने क्वेश्चन दिखाया था कि संवैधानिक सरकार का मतलब ही है कि व्यक्ति के हित में राज्य पर सीमाओं का आरोपण करना, न कि राज्य के हित में व्यक्तियों पर सीमाएं लगाना। ठीक है, तो इसका एक टूल नागरिक अधिकारों की गारंटी भी है। इसके अलावा पक्षपात रहित चुनाव, सरकार क्या है, कार्यपालिका, कार्यपालिका हर पांच साल में इलेक्शन को फेस करती है। अगर आपने ठीक से काम नहीं किया, अगर आप संविधान के हिसाब से नहीं चले, अगर आप लोकप्रिय सरकार, ये पूरी सरकार किसके लिए है, जनता के लिए काम कर रही है, जनता से ही ताकत मिली है। लोकतंत्र में हम संविधान की ताकत जितनी है वो किसके द्वारा मिली हुई है, जनता के द्वारा मिली हुई है। तो जनता के लिए काम करना है। अब सवाल ये है कि जब पांच साल आपने ठीक नहीं काम किया अगर, तो इलेक्शन होगा, इलेक्शन होगा तो आप सरकार में नहीं रह पाएंगे, क्योंकि लोग आपको वोट न देकर बाहर कर देंगे। तो क्या ये एक सीमा है सरकार पर? बिल्कुल है कि अगर सरकार को असीमित शक्ति का अगर प्रयोग करना शुरू कर दे, मनमाने तरीके से गवर्नमेंट चलाना शुरू कर दे, तो बाकी सीमाएं तो हैं ही कि न्यायालय भी उसको स्ट्राइक डाउन करेगा कई सारे लॉज को, लेकिन क्या इलेक्शन में सरकार गिर नहीं जाएगी? गिर जाएगी मतलब बदल जाएगी। ठीक है, तो पक्षपात रहित चुनाव भी इसका एक उपकरण है सब सरकार को सीमित करने का। इसी तरीके से स्वतंत्र न्यायपालिका, कार्यपालिका जब भी कुछ ऐसा करेगा जो संविधान से बाहर जाएगा तो स्वतंत्र न्यायपालिका उसको क्या करेगी, उसको स्ट्राइक डाउन कर देगी, नल कर देगी, वॉइड कर देगी। ठीक है, तो स्वतंत्र न्यायपालिका भी एक उपकरण के तौर पर संविधानवाद के मानेंगे। इसी तरह सरकार पर सीमा आरोपित करने के लिए एक स्वतंत्र मीडिया का होना जरूरी है। मीडिया सत्ता से सवाल पूछता है, लेकिन ध्यान रखिए न्यायपालिका के आगे भी स्वतंत्र लगा हुआ है और मीडिया के आगे भी स्वतंत्र लगा हुआ है, चुनाव के आगे भी पक्षपात रहित लगा हुआ है। अगर ये सारे सिस्टम अगर थोड़े-थोड़े करप्ट होने लगेंगे या फिर इनमें कोई ऐसी दुर्भावना आने लगेगी, बायसनेस आने लगेगी, पक्षपात आने लगेगा, तो संविधानवाद का जो पूरा कॉन्सेप्ट है वो कोलैप्स होने लगेगा।
इसलिए फिर हम चेक एंड बैलेंस पढ़ते हैं कि एक संस्था दूसरे को चेक एंड बैलेंस करते रहता है ताकि कोई कहीं लीक से बाहर ना हटे। तो स्वतंत्र मीडिया भी इसका एक उपकरण हो सकता है। और सबसे बढ़कर क्या लोकतंत्र सरकार को की सीमाओं को आरोपित करने का एक उपकरण हो सकता है कि नहीं? बिल्कुल हो सकता है। राजतंत्र में क्या ऐसा पॉसिबल है? राजा के अधिकारों को आप सीमित कर दें, राजा के पास असीमित अधिकार है, ठीक है, लेकिन लोकतंत्र में क्या शासक का अधिकार इतना ज्यादा हो सकता है कि असीमित मनमाने तरीके से शासन करे? नहीं हो सकता। लोकतंत्र का पूरा ढांचा ही ऐसा बना हुआ है जिसके केंद्र में लोग हैं। फैसला किसके लिए और किसके द्वारा लिया जा रहा है? जनता के लिए और जनता के द्वारा लिया जा रहा है। जिसके केंद्र में लोग है, लोग हैं, वो सरकार खुद ब खुद सीमित होगी, क्योंकि लोकतंत्र का पूरा ढांचा ही इस तरीके का है जिसमें किसी को भी असीमित पावर नहीं मिला हुआ है, सरकार असीमित हो ही नहीं सकती, ठीक है। तो भारत के संदर्भ में ये सारी चीजें जो हैं वो संविधानवाद के उपकरण के तौर पर हम मानते हैं। चलिए आज शुरू कर देते हैं ऐतिहासिक पृष्ठभूमि, जो कि आपकी किताब का पहला चैप्टर है। बहुत सारे लोग आप में से ये पूछ रहे हैं कि सर ये क्लासेस बंद तो नहीं हो जाएंगी? बिल्कुल नहीं बंद होंगी। क्यों बंद होंगी? बंद करने के लिए थोड़े शुरू किया है। किसी भी चीज के बंद होने की एक ही कंडीशन हो सकती है। ये तो एक तो फ्री कोर्स है, आपके लिए कोई ऐसा नहीं है कि कोई चार्जेबल कोर्स है, ठीक है, या कोर्स बनाकर ऐप पर दिया गया है। ये पूरी तरह से मैं ऐसे ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। समय लग सकता है, धीरे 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 इसमें आगे बढ़ेंगे, इसलिए समय लगेगा कि थोड़ा विस्तार से हम पढ़ रहे हैं। आप कहेंगे कि सर इतने विस्तार से मत पढ़ाइए, थोड़ा जल्दी जल्दी पढ़ाइए, तो कमेंट में मुझे बताइएगा। जैसे हम ऐतिहासिक पृष्ठभूमि पढ़ने वाले हैं, आज हम जिस हिसाब से पढ़ेंगे उसमें थोड़ा समय लगेगा। अगर आप कहेंगे कि नहीं इतना मत कहानी सुनाइए, तो फिर थोड़ा जल्दी निकाल देंगे उसको, ठीक है। लेकिन ये भी बहुमत के आधार पर तय होगा, और बहुमत कैसे पता चलेगा? आप में से लोग, आप सारे लोग कमेंट कीजिए कि क्या आपको ये क्लास इसी तरीके से ले चलनी है या इसको शॉर्ट करना है, छोटा करना है ड्यूरेशन को। पहली बात तो ये हो गई। अगर बंद होने की कंडीशन आती है तो क्यों आएगी? उसका एक ही कंडीशन हो सकता है कि जितनी मेहनत किसी प्रोग्राम पर हम कर रहे हैं या जितना समय दे रहे हैं, जितना निवेश कर रहे हैं, वो उस हिसाब से अपना रिजल्ट नहीं देगा। तो फिर एक कंडीशन आती है जब किसी प्रोग्राम को बंद करना पड़ता है, इसमें कोई दो राय नहीं। अब सवाल है कि मैं अगर ये प्रोग्राम कर रहा हूं, आपको पसंद आ रहा है, तो क्यों बंद हो? अगर एक लाख लोगों तक ये प्रोग्राम पहुंच रहा है तो क्यों बंद हो? लेकिन हाँ ये है कि एक लाख लोगों तक मैं जाकर नहीं पहुंचा सकता हूं। अगर इस फ्री कोर्स को हमें ऐसे ही चलाते रहना है, दमखम के साथ चलाते रहना है, तो आपको भी इसमें कुछ मदद करनी पड़ेगी। मदद इन द सेंस कि आप और मिलकर हम लोग एक यूनिट है, ठीक है। आप पढ़ रहे हैं, मैं पढ़ा रहा हूँ, तो आपको कुछ फायदा हो रहा है अगर, तो अच्छा लग रहा है, अगर ना अच्छा लगे तो फिर तो बात ही खत्म, मत देखिए। अगर अच्छा लग रहा है, अगर फायदा हो रहा है, तो आपको सिर्फ एक काम करना होगा कि एक व्यक्ति, मैं एक लाख लोगों तक जाकर तो दिखाऊंगा नहीं, इसकी पहुंच बनाने के लिए आपको सिर्फ एक काम करना होगा कि कम से कम एक अपने तैयारी करने वाले मित्र को दे दीजिए। फिर वो देखेगा तो हो सकता है उसको ना पसंद आए तो नहीं देखे, लेकिन आप एटलीस्ट वो भूमिका निभा सकते हैं कि जितना ज़्यादा रीच हो जाए इसका, उस कंडीशन में उतने ही बच्चों को उसका फायदा मिलेगा और ये प्रोग्राम भी उसी तरीके से सस्टेनेबल चलता रहेगा। ठीक है, चलिए आइए देखते हैं ऐतिहासिक पृष्ठभूमि। ऐतिहासिक पृष्ठभूमि में हम दो हिस्से पढ़ते हैं, एक तो कंपनी का शासन और एक पढ़ते हैं ब्रिटिश क्राउन का शासन, सम्राट का शासन। कंपनी का शासन हम पढ़ते हैं सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर अठारह सौ अट्ठावन तक। कंफ्यूज नहीं होना है, ये कंपनी का शासन बेसिकली संवैधानिक फ्रेमवर्क के अंतर पढ़ रहे हैं। मतलब पहले रेगुलेटिंग एक्ट, पहला रेगुलेटिंग एक्ट सत्रह सौ तिहत्तर में आया था, तो हम सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर अठारह सौ अट्ठावन तक एक क्लब करते हैं जिसमें कंपनी के शासन को देखते हैं। और सम्राट का शासन शुरू होता है, मतलब अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के ठीक बाद सम्राट ने पूरी सत्ता को अपने हाथ में ले लिया, मतलब ब्रिटिश सरकार ने डायरेक्ट अब शासन करना शुरू किया और कंपनी को खत्म कर दिया। इसलिए दूसरा फेज हम पढ़ते हैं अठारह सौ अट्ठावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक। आज हम कौन सा हिस्सा करेंगे? आज हम करेंगे सत्रह सौ तिहत्तर से अठारह सौ अट्ठावन। पहला है सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट, जहां से बात शुरू होती है। फिर सत्रह सौ इक्यासी का संशोधन एक्ट, पीडीएफ में ठीक कर लीजिएगा, ये इकसठ लिखा गया है, इक्यासी होगा। सत्रह सौ चौरासी में पिट्स इंडिया एक्ट आया, सत्रह सौ छियासी में एक एक्ट आया, सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट, अठारह सौ तेरह का चार्टर एक्ट, अठारह सौ तैंतीस का चार्टर एक्ट और अठारह सौ तिरपन का चार्टर एक्ट। ये आठ चीजें हमें पढ़नी है। उसके बाद हम क्या पढ़ेंगे? अठारह सौ अंठावन से शुरू करेंगे भारत सरकार एक्ट, क्योंकि यहाँ अब सरकार सीधे सीधे ब्रिटिश सत्ता के हाथ में चली गई। अठारह सौ अंठावन, फिर इकसठ, फिर अठारह सौ बानवे, फिर उन्नीस सौ नौ, फिर उन्नीस सौ उन्नीस का भारत शासन एक्ट, उन्नीस सौ पैंतीस का भारत शासन एक्ट, उन्नीस सौ सैंतालीस का भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम। तो सात इधर पढ़ने हैं, टोटल पंद्रह पढ़ने हैं। आइए देखते हैं। ये थोड़ा सा फैक्चुअल पार्ट ज़्यादा है, ठीक है, इसलिए हमें इसमें थोड़ा सा समय इस चीज़ पर देना चाहिए कि हम किताबों में जिस तरीके से दिया हुआ है उसमें हम चीज़ों को याद करने लगते हैं और याद करने में कभी भी ये चीज़ें याद नहीं होंगी। तो याद कैसे करें? याद इस तरीके से करना है कि कहानी के तौर पर इसको सुन लीजिए। कहानी थोड़ी सी लंबी है तो आपको कहानी ही से सारी बातें ख़त्म हो जाएंगी। फिर उसके बाद ये जो आपको पीडीएफ मिलेगा इसमें पॉइंट्स भी हैं और आपकी किताब भी है, उससे पॉइंट्स समझ लीजिए। सबसे पहले हमें समझना चाहिए कि सत्रह सौ तिहत्तर का रेगुलेटिंग एक्ट क्यों लाना पड़ा।
जब हम ये सवाल अपने मन में करेंगे कि 1773 का रेगुलेट, रेगुलेटिंग एक्ट क्यों लाना पड़ा, तो फिर हमें समझना होगा कि 1773 में परिस्थितियां क्या थी। परिस्थितियां ही रही होंगी ना जिनकी वजह से रेगुलेटिंग एक्ट लाना पड़ा होगा। तो उन परिस्थितियों को समझे बिना हम कैसे समझेंगे कि रेगुलेटिंग एक्ट के प्रावधान क्या-क्या थे, क्यों थे? इसलिए क्योंकि उन परिस्थितियों को काउंटर करना था। तो इसलिए हमें यह समझना है कि 1773 के समय में या 1769 से लेकर 73 के आसपास का जो समय था, उसमें कैसी परिस्थितियां थीं जिसमें एक रेगुलेशन के लिए एक्ट लाना पड़ा। और ये रेगुलेशन किस पर हो रहा है? कंपनी पर। किसका हो रहा है? ब्रिटिश सरकार ने पहली बार विनियमित करना शुरू किया, रेगुलेट करना शुरू किया कंपनी को। अभी तक कंपनी अपने जो भी फैसले लेती थी बहुत स्वतंत्र तरीके से लेती थी, उस पर कोई लगाम नहीं था। लेकिन 1773 में ब्रिटिश संसद को लगा कि नहीं, अब लगाम जरूरी है। उसकी वजहें क्या-क्या थी? पहली बात ये कि 1600 के आसपास, 1600 ईस्वी में एक चार्टर लेकर ब्रिटेन के कुछ व्यापारी, व्यापारियों का एक समूह इंडिया आने के लिए एक चार्टर पास कराता है। किससे? एलिजाबेथ से, प्रथम से, जो वहां की महारानी थी। अब वहां की महारानी से एक चार्टर का मतलब हो गया घोषणा पत्र, अधिकार पत्र समझ लीजिए। एक अधिकार पत्र लेकर वो चला आता है इंडिया, एक ग्रुप जो कि एक कंपनी है बेसिकली, जैसे आपके यहाँ एक कंपनी होती है। ये कंपनी यहाँ आती है और यहाँ पर व्यापार शुरू करती है। पहले से पुर्तगाली और डच यहाँ आए हुए थे, उनसे लड़ाइयाँ वड़ाइयाँ भी लड़ती है और धीरे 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 ये कुछ कारखाने स्थापित करती है और कंपनी का बिजनेस चल पड़ता है, क्योंकि कंपनी बिजनेस करने के लिए आई थी। अब तीन चीजें समझिए। एक है यहाँ ब्रिटेन, ठीक है, यहाँ एक कंपनी है, ये भारत है, ये कंपनी यहाँ से चली आई है भारत में, आई थी बिजनेस करने के लिए। धीरे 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 इसने अपनी सेना बना ली, इसने प्रशासनिक ढांचा खड़ा कर लिया, कई सारे युद्ध लड़े, नेवी के इसके बहुत ताकत हो गई। सत्रह सौ पैंसठ में, सत्रह सौ चौसठ में एक महत्वपूर्ण युद्ध हुआ, बक्सर का युद्ध। बक्सर का युद्ध में अंग्रेज सेना के खिलाफ तीन बड़ी ताकतें मिलकर लड़ रही थी। एक बंगाल का नवाब था, एक अवध का नवाब था और एक मुगल की सेना थी। सोचिए, इतनी बड़ी ताकत को अंग्रेजों ने हरा दिया बक्सर के युद्ध में। और जब बक्सर के युद्ध में हरा दिया तो इनको इसके बदले में क्या मिला? 1765 में इन्होंने बंगाल का दीवानी अधिकार मिला इनको।
दीवानी का मतलब मोटे तौर पर राजस्व से जुड़े जो मामले थे सब वो अधिकार मिल गए, राजस्व वसूलने का अधिकार। असली इनका मकसद पैसा कमाना था और उस पैसे में से शेयर जाता था ब्रिटेन, ठीक है, ब्रिटेन की सरकार को जाता था। अब 1600 ईस्वी में और बाद में जब रेगुलेटिंग एक्ट आया, दोनों में अंतर क्या था? 1600 ईस्वी में पूरी तरह से राजतंत्र था ब्रिटेन में, मतलब महारानी ने जब इन्हें भेजा था तो अपना शेयर उनका था, ठीक है, क्राउन का, महारानी का शेयर जाता था, मुनाफा का शेयर जाता था। 1773 में स्थिति क्या है? 1773 में यहां पर जो क्राउन है वो नाम मात्र का प्रधान हो चुका है और वहां संवैधानिक राजतंत्र की स्थिति है, मतलब संसद यहां सबसे ज्यादा ताकतवर है और ये ब्रिटिश सरकार को अब हिस्सा जाता है इनका कंपनी से। तो भाई कंपनी का मकसद तो उस समय भी पैसा कमाना था, 1773 में भी कंपनी पैसा ही कमाने के मॉडल पर चल रही थी, ठीक है। तो 1764 में जब बक्सर का युद्ध होता है और 1765 में कंपनी को बंगाल की दीवानी मिलती है, दो तरह के अधिकार थे, एक तो दीवानी अधिकार थे, एक निजामत का अधिकार था। दीवानी अधिकार का मतलब हो गया राजस्व से जुड़े हुए सारे अधिकार, राजस्व वसूलने का अधिकार, तय करने का अधिकार, और निजामत का मतलब हो गया प्रशासन से जुड़े हुए अधिकार, जिसमें सेना भी आ जाएगा, ठीक है। तो राजनीतिक और प्रशासनिक अधिकार जो थे वो किसके पास थे? नवाब के पास, बंगाल के नवाब के पास इन्होंने छोड़ दिया और अपने पास क्या रखा? दीवानी अधिकार रखा, जिससे इनको मतलब था, इनको पैसा कमाना था कंपनी के पास। किसी ने कमेंट किया है कि सर राइटिंग आपकी समझ में नहीं आ रही। भाई मेरी राइटिंग ऐसी ही है, ये एक सौ थोड़ी सी दिक्कत है, थोड़ा सा समझ के अपने पास नोट कर लीजिए तो ज़्यादा अच्छा है। मैं कोशिश कर रहा हूँ हालांकि कि थोड़ा ठीक कर लूँ। तो निजामत का अधिकार और दीवानी अधिकार समझ गए, लेकिन यहाँ दिक्कत एक और है कि यहाँ जो निजामत का अधिकार है वो भी इनडायरेक्टली कंपनी ही डील कर रही है, क्योंकि यहाँ जो नवाब बनाया गया है वो कठपुतली है अंग्रेजों का। तो कंपनी इनडायरेक्टली निजामत पर भी दावा अपना अधिकार चला रही है और दीवानी अधिकार तो इनके पास प्रत्यक्ष है ही। और ये व्यवस्था किसने किया था? इसको बोलते हैं द्वैध शासन। द्वैध शासन का मतलब है ड्यूअल एडमिनिस्ट्रेशन, मतलब दो तरफ से एडमिनिस्ट्रेशन चल रहा है, एक तो दीवानी अधिकार किसी और के पास है और निजामत का अधिकार किसी और के पास है। तो द्वैध शासन ये लेकर आया था रॉबर्ट क्लाइव।
इस द्वैध शासन की वजह से बंगाल में बड़ी दिक्कत थी। बंगाल में सत्रह सौ उनहत्तर सत्तर के आसपास बहुत बड़ा अकाल पड़ा और ये मतलब भारत के इतिहास का बहुत बड़ा अकाल था, लाखों लोग मर गए। अकाल इतना जबरदस्त था कि यहाँ बंगाल में अनाजों की कालाबाजारी शुरू हो गई, स्टॉक होने लगा अनाज, क्योंकि अकाल पड़ गया था। तो सबसे ज्यादा जमाखोरी तो ब्रिटिश कंपनी ने किया। कंपनी ने अपने सेना के लिए, कर्मचारियों के लिए, जो कंपनी के सर्वेंट्स थे, इनके लिए अनाज स्टॉक कर लिया। जमींदार जो होंगे वो भी अनाज स्टॉक करेंगे। और जब स्टॉक कर लिया इन्होंने तो आगे इसको महंगे दामों पर बेचना शुरू किया। सत्रह सौ उनहत्तर सत्तर में यह अकाल पड़ा था। सत्तर आते आते तक ये स्थिति बन गई कि जो चावल मान लीजिए एक रुपए में मिलता था वो चार रुपए में मिल, तो जो चावल एक्स अमाउंट में मिल रहा था वो अब थ्री एक्स अमाउंट में मिलने लगा। तीन गुनी महंगाई, चार गुनी महंगाई हो गई। एक तरफ अकाल पड़ा हुआ है, दूसरी तरफ द्वैध शासन चल रहा है, जहां कंपनी लगान पर लगान वसूले जा रही है, लगान को लगातार बढ़ा रही है, अत्याचार कर रही है। पूरे बंगाल में ये स्थिति बन गई कि ऐसा लगा जैसे त्राहिमाम मचा हुआ है। जनता में जबरदस्त असंतोष हो गया। ब्रिटिश सरकार को वहां डर लगने लगा। ब्रिटिश सरकार को लगने लगा कि हम भाई लॉन्ग टर्म चाहते हैं कि यहाँ से पैसा आए भारत के मार्केट से, रॉ मटेरियल है वहां पर, बहुत बड़ा मार्केट है, हम इस मार्केट का यूटिलाइजेशन लॉन्ग टर्म करना चाहते हैं। और ये कंपनी के जो लोग हैं इनके पास एडमिनिस्ट्रेशन का कोई एक्सपीरियंस नहीं है, ये लोग मूर्ख की तरह वहां एडमिनिस्ट्रेशन चला रहे हैं। ये बात होने लगी ब्रिटेन में, किसके पास? सरकार में। ठीक है, तो ब्रिटिश सरकार नहीं चाहती थी कि जनता के भीतर, भारतीयों के भीतर कोई ऐसा असंतोष पनपे कि विद्रोह की स्थिति आ जाए। और ये इसलिए नहीं चाहती थी कि वो भारतीयों के हित में सोचती थी, वो अपने हित में सोचती थी कि स्मूथ रेवेन्यू कलेक्शन, बहुत आराम से पैसा हमारे पास आते रहे, उसमें कोई विरोध ना हो। ऐसी स्थिति में वो मानती थी कि भाई कंपनी के लोग बेवकूफी कर रहे हैं। दूसरी बात ये थी कि कंपनी आई किस लिए थी? बिजनेस करने। और धीरे धीरे व्यापारिक शक्ति से इनका चेंज किस तरफ हो रहा था? राजनीतिक शक्ति की तरफ।
इन्होंने अपनी सेना बना ली है, ये एडमिनिस्ट्रेशन चला रहे हैं, ठीक है, राजनीतिक शक्ति बनते जा रहे हैं। भले इनके पास अनुभव नहीं है, लेकिन ये सारे मतलब ढांचा तो इन्होंने खड़ा कर रखा है। एक बात बताइए, आप अपने एक कुछ लोगों को कुछ पैसा कमाने के लिए भेज देते हैं, मान लीजिए कि एक गांव जो आप ही ओन करते हैं, आपके पापा ओन करते हैं, उस गांव में तीन चार लोग जाते हैं जो आपके दोस्त मित्र ही हैं या फिर आपके करीबी हैं, आपसे अनुमति लेके जाते हैं कि भाई उस गांव में हम जाकर थोड़ा बिजनेस करना चाहते हैं, वहां के लोगों को कुछ सामान वामान बेचना चाहते हैं, वहां कुछ प्रोडक्ट तैयार करेंगे। आपने बोला जाओ यार खाली पड़ा है चले जाओ, क्या दिक्कत है। वो लोग गए, ठीक है, वहां से खूब पैसा कमाए, आपको भी पैसा दे रहे थे, आपको भी अच्छा लग रहा था कि चलो यार वो बढ़िया वहां से पैसा आने लगा है, ऐसे आते रहे तो फिर तो लाइफ सिक्योर है। ये सब चल रहा है। अचानक आपको पता चलता है कि वहां का जो मुखिया है वो भी इन्हीं में से एक के पपेट की तरह है। पूरे गांव का जो को जो सरपंच का की टीम है, सरपंचों की, वो भी इन्हीं की बात मानता है, इनसे डरता है, इनके हिसाब से चलता है, इनकी चाटुकारिता कर रहा है, क्योंकि ये पैसा बनाने और देने में, मुनाफा देने में उस्ताद हैं। मुनाफा ये कई तरह से देते हैं ना भाई, एक तरफ ये ब्रिटिश ताज को, क्राउन को और सरकार को पैसा भेज रहे हैं, दूसरी तरफ यहाँ रिश्वत लेके फायदा पहुंचा रहे हैं, राइट्स दे रहे हैं। जो कंपनी के राइट्स थे वो किसी बड़े जमींदार से इन्होंने रिश्वत ले लिया और वो राइट्स दे दिया, पट्टा दे दिया। तो एक समय आपको लगने लगा कि धीरे धीरे पूरे गांव पर इसका अधिकार हो गया, गांव वाले आपको पूछ ही नहीं रहे हैं। अब वो जितना अत्याचार वहां करते जा रहा है, बदनाम आप हो रहे हैं, फायदा उसको हो रहा है, आपको एक छोटा हिस्सा मिल रहा है, लेकिन अल्टीमेटली क्या आप चाहेंगे कि ऐसा हो? नहीं चाहेंगे ना। ब्रिटिश सरकार कभी नहीं चाहेगी कि कंपनी जाकर वहां एक ऑल्टरनेट गवर्नमेंट की तरह बन जाए, ऐसी बड़ी ताकत बन जाए कि ब्रिटिश सरकार का प्रतिनिधित्व ना करके अपने आप में एक राजनीतिक शक्ति बन गई और अपने आप में एक प्रतिनिधित्व करने लगी सरकार का। तो पहला इशू तो यहीं खड़ा हो गया कि अब ब्रिटिश संसद इस बात को पचा नहीं पा रही थी कि कंपनी जाकर वहां इतनी बड़ी राजनीतिक शक्ति बन रही है। व्यापारिक काम करने गए थे, बिजनेस करो, बिजनेस करते करते तुम पॉलिटिकल पावर बनते गए, एडमिनिस्ट्रेटिव पावर बनते गए।
तो इस बात को कंपनी बिल्कुल पचा नहीं पा रही थी। तो रेगुलेटिंग एक्ट लाने के पीछे जो पहला कारण हम देखते हैं वो यही देखते हैं। दूसरा, बंगाल में द्वैध शासन था जैसा मैंने बताया, और भारतीयों का दोहरा शोषण हो रहा था। एक तरफ नवाब शोषण कर रहा था, दूसरी तरफ कंपनी शोषण कर रही थी, क्योंकि कंपनी राजस्व वसूल रही थी। ठीक है, बंगाल में उन्नीस सौ उनहत्तर सत्तर में भयंकर अकाल की स्थिति थी और इससे एक असंतोष फैल रहा था जो अल्टीमेटली अंग्रेज सरकार को, ब्रिटिश सरकार को बदनाम कर रहे थे और ब्रिटिश सरकार के खिलाफ विद्रोह की स्थिति बन रही थी। ठीक है, ब्रिटिशर्स के खिलाफ जो विद्रोह होता वो अल्टीमेटली किस पर जाता? ब्रिटिश सरकार पर, कंपनी तो कंपनी है। तीसरी बात, इतने करप्ट हो गए थे ये लोग, जो मैंने बताया कि जमींदारों से पैसा ले रहे हैं, राजस्व भी वसूल रहे हैं, लेकिन मजेदार बात क्या है, इनकी पर्सनल प्रॉपर्टी कंपनी के कर्मचारियों की बढ़ती जा रही है और कंपनी खस्ता हाल होते जा रही है। क्यों? क्योंकि ये वो लोग उस समय प्राइवेट ट्रेड करना शुरू किए, निजी व्यापार करते थे। कंपनी का व्यापार तो चल ही रहा है, लेकिन कंपनी का स्ट्रक्चर इतना अपने आप में एक्सपीरियंस्ड लोगों के हाथ में नहीं था या सॉलिड लोगों के हाथ में नहीं था एडमिनिस्ट्रेटिव स्ट्रक्चर। तो कंपनी के कर्मचारी क्या करते थे और अधिकारी सर्वेंट्स जो थे वो निजी व्यापार करते थे। कोई बड़े पद पर है तो रिश्वत लेता था, जो भारत के बड़े जमींदार हैं वो लोग खूब पैसा देते थे उनको, उपहार लेते थे। इन सब की वजह से क्या हुआ, कंपनी का बिजनेस धीरे धीरे डाउन होता चला गया। कंपनी बिजनेस नहीं कर पा रही थी और बिजनेस क्या हो रहा था, प्राइवेट अपना बिजनेस कर्मचारी करने लगे। मतलब ये हुआ कि वॉरेन हेस्टिंग्स, जो हम आगे देखेंगे कि जो पहला बंगाल का गवर्नर जनरल बना, वो जब वापस गया, कई राउंड गया, वो जब वापस गया उसके पास अकूत पैसा था, भारत से पैसा लेके गया था। यहां से जो भी जाता था खूब पैसा लेके जाता था। दूसरी तरफ ब्रिटिश जो कंपनी थी, ईस्ट इंडिया कंपनी, ये ब्रिटिश गवर्नमेंट से पैसा मांगती थी कि भाई लोन दे दो, पैसा नहीं है, दिवालिया होने का हालत है। अब वहां लोग समझ नहीं पा रहे थे कि यार आता है सब इंडिया से इतना पैसा भर भर के, और कंपनी यहाँ दिवालिया होने के कगार पर है, ये तो बड़ा कॉन्ट्रडिक्शन वाली स्थिति है। तो इसलिए बाद में एक कमेटी बनी इन सब मामलों की जांच के लिए, और यहां तीन प्रेसिडेंसीज थी, बॉम्बे प्रेसिडेंसी, बंगाल प्रेसिडेंसी और मद्रास प्रेसिडेंसी। कौन कौन सी हैं? बंगाल एक तो आप जानते ही हैं, बंगाल के बाद बॉम्बे और मद्रास।
इन तीनों प्रेसिडेंसी की दिक्कत क्या थी कंपनी के राज में कि ये तीनों प्रेसिडेंसीज को एक दूसरे से कोई मतलब नहीं था। डायरेक्ट इंग्लैंड से बात होती थी। वहाँ एक संस्था थी court of director. Court of director का मतलब सीधे सीधे हो गया कि कंपनी के डायरेक्टर्स कहाँ बैठा हुआ है, इंग्लैंड में, ठीक है। और इन कंपनी के डायरेक्टर्स को कौन चुनता था, कंपनी के शेयर होल्डर्स जो थे। कंपनी तो ऐसी ही थी ना भाई, कंपनी का मतलब क्या हुआ, बहुत सारे शेयर होल्डर होंगे, बहुत सारे लोगों का पैसा लगा हुआ होगा, वो अपने आप में कंपनी के भीतर एक गवर्निंग बॉडी होंगे, ठीक है, उनकी ताकत ज़्यादा होगी, वो बताएंगे कौन डायरेक्टर रहेगा। तो एक कंपनी के डायरेक्टर्स की एक टीम थी जिसको बोलते हैं कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, जो कि इंग्लैंड में बैठता था। और बंगाल, बॉम्बे और मद्रास की प्रेसिडेंसीज जो थी, ये यहाँ कोई सेंट्रलाइज अथॉरिटी नहीं थी कि इनको शासित कर सके, प्रशासन करे, ऐसा कुछ भी नहीं था। ये अपने आप में तीनों फ्री थे, एक दूसरे से कोई मतलब नहीं था, कोई किसी के अधीन नहीं था। तो सेंट्रल अथॉरिटी कोई भी नहीं थी और ये डायरेक्ट बात करते थे सीओडी से। कभी भी जब मन करे इसमें से तीनों में से किसी का किसी से युद्ध हो जाता था, आपस में नहीं। जैसे बंगाल प्रेसिडेंसी है, बॉम्बे प्रेसिडेंसी है, तो पता चला बॉम्बे प्रेसिडेंसी फलां युद्ध कर रही है, मद्रास का गवर्नर दूसरे युद्ध में शामिल हो गया है, इसको किसी से नहीं पूछना था, युद्ध कर देते थे। उसके बाद संधि कर लेते थे, संधि में देखते थे कि यार पैसा कितना हो रहा है। तो कोई केंद्रीय ढांचा ऐसा नहीं था जो इनको गवर्न कर सके। ये एक बड़ा प्रॉब्लम स्टेटमेंट था। ब्रिटिश सरकार को लगता था कि सबसे ज्यादा दिक्कत तो यहाँ भी है, इसको भी सुधारने की जरूरत है। ये सब परिस्थितियां जब हुई तो फाइनली क्या हुआ कि लॉर्ड नॉर्थ उस समय था ब्रिटिश पीएम। लॉर्ड नॉर्थ ने दो कमिटीज बनाई, एक सेलेक्ट कमेटी और सीक्रेट कमेटी, और कहा कि भाई एक तो तुम पता करो कि ये जो लोन मांग रहा है कंपनी वाला, ये वैलिड है कि नहीं, कि पैसा रखा हुआ है और बता नहीं रहा है। और दूसरे को कहा कि यार ये पता करो कि ये सब ऐसे ही बिना माँ बाप के चलेंगे या इन पर कुछ रेगुलेशन लगाने की जरूरत है। तो उन दोनों कमिटीज की रिपोर्ट्स जो आई उसके आधार पर दो एक्ट पास किए गए ब्रिटिश संसद से। पहला एक्ट के तहत एक महत्वपूर्ण बात जो मैंने बताया भी है कि 1772 में ही कंपनी ने ब्रिटिश सरकार से एक लाख पाउंड का लोन मांगा था, ये कहते हुए कि पैसा नहीं। तो इसीलिए ये कमेटी को दिया गया कि भाई देखो यार, कमेटी ने कहा कि भाई कंपनी तो वाकई दिवालिया है, बुरा हाल है, पैसा वैसा नहीं है उसके पास। तो कमेटी ने रिकमेंड किया कि पैसा दे दीजिए, मतलब चल नहीं पाएगा। भाई ब्रिटिश पीएम की चिंता ये थी कि ये सब इतना पैसा लेके कहाँ से आ रहा है इंडिया से, और अब वहाँ भी अमीर होते जा रहा है। कमेटी ने बताया कि ये सब वहाँ बहुत करप्शन कर रहा है, यहाँ कोई सेंट्रल अथॉरिटी है नहीं, जम के चल रहा है। हालत ये थी कि हेस्टिंग्स, वॉरेन हेस्टिंग्स, जो कि पहला गवर्नर जनरल बना, वो देखेंगे हम इसी रेगुलेटिंग एक्ट के जरिए, बंगाल का, बंगाल का पहला गवर्नर जनरल जो आदमी बना वो खुद बहुत बड़ा करप्ट आदमी था, खूब करप्शन के चार्जेस लगे और फाइनली सत्रह सौ पचानवे में उसको ब्रिटिश संसद में साबित किया गया, उस पर दंड लगाया गया कि उसने रिश्वत लेने का काम किया है। तो वो खुद पैसा बना रहा था बहुत ज्यादा। मैंने बताया ना कि जब वो वापस लौटा उसके पास खूब पैसा था। ऐसे ही सब जाते थे तो खूब पैसा ले लेके जाते थे। कहते हैं कि सोना भर भर के आते थे भारत से, और यहाँ कंपनी, जिस कंपनी के लिए वो काम कर रहे हैं उसका खस्ता हाल चल रहा है। अच्छा, लोन देती थी सरकार, ऐसा नहीं था कि सरकार ने दे दिया कि भाई, सरकार तो पैसा लेती थी ना, तो लोन देती थी तो ब्याज पर देती थी, कंपनी को उसका ब्याज देना होता था। और दूसरा कमेटी ने ये कहा कि रेगुलेशन एक्ट ले आइए तब जाकर बात बनेगी, और लॉर्ड नॉर्थ ने तुरंत उसको पास कराने के लिए संसद में दिया। लेकिन एक बात और समझिए, ये रेगुलेशन एक्ट ही क्यों था भाई? जब इतना गड़बड़ झाला था तो क्यों नहीं ब्रिटिश सरकार ने झटके से कहा कि यार कंपनी खत्म, हम करेंगे सत्ता? क्योंकि वो ऐसा नहीं कर सकता था। क्यों नहीं कर सकता था? ये कंपनी थी, फाइनेंस का सबसे बड़ा सोर्स, बहुत बड़ी कंपनी। आज की तारीख में अगर आप समझिए, एक प्रेशर ग्रुप था, बहुत बड़ा प्रेशर ग्रुप था जिसकी लॉबिंग थी। कहां लॉबिंग थी? संसद तक लॉबिंग। इस बात के बावजूद कि खूब नुकसान हो रहा है, दिवालिया होने की स्थिति है, लेकिन जो कंपनी के शेयर होल्डर्स वहां बैठे हुए हैं, जो बड़े व्यापारी हैं, जिन्होंने कुछ अपने नौकरों को भेज रखा है कि जाके वहां से पैसा कलेक्ट करके ले आओ, उनकी लॉबिंग कितनी स्ट्रांग होगी? तो ब्रिटिश संसद में उनकी लॉबिंग इतनी स्ट्रांग थी कि लॉर्ड नॉर्थ अगर चाहते भी कि इसमें आमूल चूल परिवर्तन कर दिया जाए तो संसद से पास नहीं होता, क्योंकि संसद में जब रेगुलेटिंग एक्ट के लिए बिल ले आया गया, विधेयक ले आया गया, तो उसका भी विरोध हुआ अपोजिशन में, उसके भी अपोजिशन में बहुत सारे लोग खड़ा हुए क्योंकि वो उस लॉबी का पार्ट थे।
तो लॉर्ड नॉर्थ के पास बस एक ही रास्ता था, ये बताना कि यार हम शक्तियां नहीं ले रहे हैं आपकी, कंपनी की शक्तियां हूबहू वैसी ही हैं, बस ये है कि आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है एडमिनिस्ट्रेशन का, तो हम कुछ रेगुलेशन के जरिए इसको थोड़ा स्ट्रक्चर करना चाहते हैं ताकि लॉन्ग टर्म में हमारे पास रेवेन्यू आता रहे। ठीक है, इसलिए ये रेगुलेटिंग एक्ट आया सत्रह सौ तिहत्तर में और पहली बार कंपनी पर थोड़ा लगाम लगाने की कोशिश की गई ब्रिटिश सरकार के द्वारा। अब मकसद समझ गए आप कि एक्ट का मकसद क्या था, सिर्फ रेगुलेशन करना था, कंपनी की शक्तियां अपने पास लेना इसका मकसद नहीं था और मजबूरी भी थी। केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था के नाम पर ही तो आया ये कि एक केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था की जरूरत है, इसलिए क्योंकि कंपनी के अधिकारियों के पास इसका अनुभव नहीं है, वो लोग सिर्फ व्यापार करना जानते हैं, हमारे पास तो लंबा अनुभव है, तो हम थोड़ा केंद्रीय एक सेंट्रल एडमिनिस्ट्रेटिव अथॉरिटी बनाना चाहते हैं। वहां कंपनी के भ्रष्ट अधिकारियों पर लगाम लगाने को लेकर सहमति होगी किसके बीच? कंपनी के जो इन्वेस्टर्स हैं, जो शेयर होल्डर्स हैं, वो भी चाहेंगे कि यार इस पर तो लगाम लगाओ, हमारा नुकसान हो रहा है। ठीक है, और ब्रिटिश सरकार तो चाहती ही थी। द्वैध शासन से उपजे हालात पर काबू पाना भी एक स्थिति थी, क्योंकि अंग्रेज सरकार कभी ये नहीं चाहती थी, ब्रिटिश सरकार, कि भारत में कभी भी अंग्रेजों के खिलाफ एक विद्रोह बन जाए। वो तो ऑबलाइज करके बात कर रहे थे ना, हम आपको सभ्य बनाने आए हैं, आप अभी इतने मैच्योर नहीं हैं, हम बताते हैं कैसे होगा। वो हमारे हमारा शोषण कर रहे थे अंग्रेज, लेकिन इस हिसाब से कर रहे थे कि हमें ये एहसास दिलाते रहे हैं कि भाई तुम पर हम एहसान कर रहे हैं, नहीं तो तुम इतने सभ्य नहीं हो, तुमको वेस्टर्न कल्चर का पता नहीं है, दुनिया बहुत आगे बढ़ गई है, तुम इतने डेवलप नहीं हो, हम बताते हैं कैसे होगा। तो एक तरफ एहसान कर रहे थे, दूसरी तरफ एक्सप्लॉइट कर रहे थे। तो अंग्रेज सरकार कभी नहीं चाहती थी, ब्रिटिश सरकार, कि ऐसी स्थिति बन जाए जिसमें भारत में किसी तरह का विद्रोह हो जाए। और द्वैध शासन से जो हालात बने थे और बंगाल के अकाल से जो हालात बने थे, उसमें द्वैध शासन कोढ़ में खाज वाली स्थिति हो गई। ठीक है, और कंपनी की राजनीतिक और प्रशासनिक शक्ति का सीमांकन करना भी मकसद था। कहने का मतलब यह है कि भाई ब्रिटिश गवर्नमेंट जब ये तो कर नहीं सकती, अगर इतनी मजबूर है उस समय कि वो ये नहीं कह सकती कि आपको राजनीतिक शक्ति नहीं देंगे, क्योंकि ऑलरेडी उसकी राजनीतिक शक्ति का, कंपनी की राजनीतिक शक्ति का एक ढांचा खड़ा हो चुका है, सिर्फ रेगुलेट करना है, शक्तियां सारी अपने पास नहीं लेनी है। तो मजबूरी है ना कि भाई जो आपका ढांचा खड़ा हो गया उसको हम मान लें। एक कहावत है ना कि अपनी अपना बेइज्जती कराने से बढ़िया मान लो। जैसे आप किसी को किसी चीज के लिए मना कर रहे हैं, अधिकार है तो मना कर रहे हैं, तब मना करेंगे जब आपको लगेगा कि मना करने पर मान जाएगा। आप एकदम श्योर हैं कि भाई मना करेंगे भड़क उठेगा, तो आप क्या करेंगे? अपनी इज्जत बचाएंगे। भाई क्यों मना करें, मना करेंगे तो सामने वाला सुनेगा ही नहीं।
ब्रिटिश सरकार की वही हालत थी, ठीक है। तो यहाँ मान्यता देने वाली बात थी कि अब मान्यता देना पड़ेगा कि उनकी जो राजनीतिक और प्रशासनिक शक्ति है उसको मान्यता दें, लेकिन हाँ उनको लिमिटेशन एक बता दें कि यार इतने ही दायरे में रहो, इससे ऊपर मत जाओ। हम मान रहे हैं कि तुम्हारे पास अब राजनीतिक शक्ति है, उसमें हमको कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन ये असीमित मत करो इसको, ठीक है। तो ये सारी परिस्थितियां थी, ये सारा मकसद था। अब आइए प्रावधान पर, क्योंकि हमने प्रॉब्लम समझ लिया। मुझे कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि मैं, देखिए मैं जिस मेथड में हम लोग आगे बढ़ रहे हैं, मेरे साथ जो आप लोग आगे बढ़ रहे हैं, इसका एक मेथड तो ये है कि हम कहानी सुन रहे हैं, थोड़ा सा चीज़ों को लिंक कर रहे हैं, इसमें समय जा रहा है, इसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन ये कहानी एक बार आप सुन लेंगे तो हिस्ट्री में भी और संविधान वाले हिस्से में भी फिर आपको ये सारे प्रावधान के लिए अलग से कुछ भी नहीं करना होगा, आपको एकदम कहानी नुमा याद रहेगा। हम क्या करते हैं, ज़्यादातर किताबों में पॉइंट्स लिखे हुए हैं, हम कोरिलेट नहीं कर पाते हैं कि ऐसा क्यों हुआ, ठीक है। मैं वो नहीं चाहता कि आप कोरिलेट ना कर पाएँ, इसलिए एक परिस्थिति अगर समझे रहेंगे और यहाँ से जब हम समझ जाएंगे तो अठारह सौ अट्ठावन, फिर अठारह सौ अट्ठावन से उन्नीस सौ सैंतालीस हम देखेंगे कि इसी का क्रमिक विकास होते जाएगा, एक एक क्रम में चीजें ऐड होती जाएंगी, तो फिर याद करना बहुत आसान हो जाएगा। लास्ट में आप सिर्फ एक चार्ट बना लीजिएगा, कुछ कुछ इंपॉर्टेंट प्रावधान हर एक्ट के लिख लीजिएगा। पाँच से सात मिनट लगेगा आपको पूरा रिवाइज करने में, जो कि बहुत टाइम लग जाता है, ठीक है। तो मुझे कमेंट में बता दीजिएगा कि अगर इस मेथड से आगे बढ़ना है तो हम इसी मेथड से आगे बढ़ेंगे, अदरवाइज फिर आप अगर दूसरे मेथड से कहेंगे तो हम वो भी कर सकते हैं, उसमें समय कम लगेगा लेकिन थोड़ा सा रास्ता लंबा हो जाएगा। चलिए, तो परिस्थितियां देख लिया, प्रावधान समझिए। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, मैंने जैसा बताया कि सारी प्रेसिडेंसीज अलग अलग अपने तरह से चलती थीं और ब्रिटेन में एक संगठन था कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स, जो कि कंपनी के डायरेक्टर्स का एक समूह था, जिसको कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स बोलते हैं। इसकी संरचना में कुछ सुधार किया गया। इसकी संरचना में कहा गया कि 24 डायरेक्टर्स होंगे फिक्स्ड, ठीक है। इन 24 डायरेक्टर्स में वन फोर्थ हर साल रिटायर हो जाएंगे और जो रिटायर हो गया उसको दोबारा इसमें शामिल नहीं किया जाएगा। तो पहला रेगुलेशन कहां से शुरू हो गया? ब्रिटेन में। भाई सबके टॉप पर तो वही बैठा हुआ है, सीओडी, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स। तो लॉर्ड नॉर्थ ने क्या किया कि सबसे पहले वहीं थोड़ा सा नकेल कसा, कसा थोड़ा सा ही।
कहा कि 24 ही लोग रहेंगे, ये फिक्स है। हर साल वन फोर्थ चले जाएंगे, रिटायर हो जाएंगे, मतलब फिर नए आएंगे वन फोर्थ, और जो एक बार रिटायर हो गया उसको दोबारा नहीं आने देंगे। मतलब लॉबिंग के सारे चांसेस कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स में खत्म कर दिए, पहली चीज। और इंपैक्ट इसका क्या होगा भाई, यहाँ की प्रेसिडेंसीज कौन चला रही हैं? कंपनी के गवर्नर। ध्यान रखिए ये सब कंपनी के लोग हैं, ठीक है। बंगाल का गवर्नर, मद्रास का गवर्नर, बॉम्बे का गवर्नर, ये लोग कौन लोग हैं? ब्रिटिश सरकार ने नहीं भेजा है, यही लोग चुन के भेजते हैं, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स चुन के भेजते थे। तो जब कंपनी कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स पर आपने इतना नकेल कस दिया है तो भाई अब गवर्नर भी नकेल में आ जाएगा, ठीक है। इसके बाद बंगाल के गवर्नर को कहा गया कि यार बंगाल का गवर्नर जनरल बना दीजिए। इसकी क्या वजह थी? हमने देखा कि सरकार इस बात से परेशान थी कि वहां कोई केंद्रीय अथॉरिटी नहीं है, तो बंगाल के गवर्नर को कहा गया कि भाई बंगाल का गवर्नर जनरल बना दीजिए और गवर्नर जनरल की सहायता के लिए एक चार सदस्यों की परिषद बना दीजिए। तो बन गया। बंगाल का गवर्नर जनरल पहला बना वॉरेन हेस्टिंग्स, जो कि अब तक भाई बंगाल का गवर्नर गवर्नर जनरल कहलाने लगा, भारत का नहीं, ये बात ध्यान रखिए। भारत का गवर्नर जनरल आएगा 1833 में। ये बंगाल का गवर्नर में कर दिया गया कि अब बंगाल का गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल कहेंगे। इसकी एक परिषद होगी जो इसकी सहायता कर लेगी और चार सदस्य उसमें होंगे। इन सदस्यों का चयन लेकिन कौन करेगा? सीओडी करेगा। हटाएगा राजा, लेकिन सीओडी की सिफारिश पर हटाएगा, मतलब सारी अथॉरिटी सीओडी के पास है। बस एक छोटा सा उसमें क्लॉज जोड़ दिया कि भाई हटाने का काम राजा से करवा लेना, सिफारिश तुम कर देना, कोई बात नहीं, चुन तो तुम रहे ही हो, ठीक है। परिषद लेकिन बहुमत के आधार पर फैसला लेती थी। बहुमत के आधार पर फैसला मतलब वन प्लस फोर, एक गवर्नर जनरल हो गया, चार उसके मेंबर्स हो गए उस परिषद के, गवर्नर जनरल की काउंसिल। आगे हर जगह लिखा रहेगा नोट्स में जी जी, जी जी मतलब गवर्नर जनरल, ठीक है। तो गवर्नर जनरल की काउंसिल के जो सारे सदस्य हैं, कोई भी फैसला हुआ, मान लीजिए कोई रेजोल्यूशन है, कोई <clears throat> चीज पास कराना है, तो वहां बहुमत के आधार पर फैसला लिया जाएगा और बहुमत के फैसले के खिलाफ जाने की अनुमति गवर्नर जनरल को नहीं है। यानी उस फैसले पर जो काउंसिल का फैसला है गवर्नर जनरल पर बाध्यकारी है। मतलब समझ रहे हैं, गवर्नर जनरल बेसिकली सारे फैसले लेने के लिए किसका मोहताज है? काउंसिल का।
काउंसिल का इतना बड़ा मोहताज है कि एक ऐसी स्थिति थी कि काउंसिल के भीतर ही दो फाड़ हो गया वॉरेन हेस्टिंग्स के समय। हेस्टिंग्स का विवाद, कार्यकाल बहुत विवादित रहा है, एक तो करप्शन चार्जेस को लेकर, दूसरा एक व्यक्ति थे फ्रांसिस, गवर्नर जनरल की काउंसिल में, तो वहां दो गुट बन गए थे। हेस्टिंग्स गुट अलग काम कर रहा था, फ्रांसिस गुट अलग काम कर रहा था। एक बहुत ही महत्वपूर्ण केस है 1775 का, नंद कुमार, बंगाल का एक जमींदार था, बड़ा जमींदार था, राजा नंद कुमार नाम था उसका। इन नंद कुमार ने से ने एक कंप्लेन किया काउंसिल को कि वॉरेन हेस्टिंग्स, जो कि गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल है, इस आदमी ने बड़ी रकम ब्राइब में ली है, रिश्वत में ली है, जमींदारी का पट्टा देने के लिए बंगाल के नवाब, पूर्व नवाब की पत्नी से। ये चार्ज लगाया। अब फ्रांसिस साहब थे, फ्रांसिस साहब सुनवाई कर रहे थे उसकी, तो फ्रांसिस साहब बोले कि यार उसको और प्रोवोक कर दिए, एकदम झुकना नहीं है हेस्टिंग्स को, एकदम मतलब नाको चने चबवा देंगे, हटवा देंगे, इस पर इसको बहुत कड़ा दंड मिलेगा, ये तो क्राइम है। तो दो गुट हैं इस काउंसिल में ही, governor general first among the equal है, वो कोई स्पेशल आदमी नहीं है। वन प्लस फोर में गवर्नर जनरल बेसिकली सबके बराबर ही है, फर्स्ट अमंग द इक्वल है, इन सब में उसको वरीयता दी गई है, लेकिन फैसले लेने का अधिकार नहीं है, काउंसिल का मोहताज है। काउंसिल में भी दो फाड़ हुआ पड़ा है, उसके खिलाफ लोग हैं, वो जब कुछ लेकर आता है वो बहुमत के आधार पर होगा ना भाई, तो तीन दो होगा ही नहीं कभी, है ना, तो नहीं ले पाता था फैसले। और नंद कुमार केस में क्या हुआ, इस वॉरेन हेस्टिंग्स के खिलाफ मामला चल रहा था, इस बीच में हेस्टिंग्स ने क्या किया, एक किसी भारतीय के से कहकर, पांच साल पुराना मामला था नंद कुमार के अगेंस्ट, उसको उठा दिया, फ्रॉड का, धोखाधड़ी का। पांच साल पहले जो मामला था उस मामले में उस आदमी को फांसी की सजा दिलवा दी। इधर इनके खिलाफ मामला सुनवाई चल रही है, लेकिन भारत में उसको हैंग कर दिया गया 1775 में ही। और इसके वजह से ब्रिटेन में बहुत बदनामी हुई ब्रिटिश सिस्टम की, ठीक है। तो जीजी और परिषद की रिपोर्टिंग अभी भी किसके पास है, सीओडी के पास है, और फैसला लेने का अधिकार जीजी पर स्वतंत्र नहीं है, मतलब गवर्नर जनरल स्वतंत्र नहीं है।
बॉम्बे और मद्रास, अच्छा ये गवर्नर जनरल क्यों कर दिया गया, बंगाल का गवर्नर जनरल क्यों किया गया? इसलिए किया गया क्योंकि उनका मकसद था कि बंगाल के अंडर में डाल दें मद्रास और बॉम्बे को, तो इसलिए उस एक्सप्रेशन को चेंज कर दिया गया। अब ऐसा तो होता नहीं ना कि बंगाल के गवर्नर के अंदर में मद्रास का गवर्नर, भाई तीनों गवर्नर हैं तो उसको गवर्नर जनरल कर दिया गया। बंगाल का गवर्नर जनरल के अंडर में कर दिया गया बॉम्बे और मद्रास प्रेसिडेंसीज के गवर्नर को। आपात स्थिति में लेकिन कहा गया कि फैसले लेने का अधिकार आपके आपके अपने पास रहेगा। मतलब समझिए, यहाँ गवर्नमेंट जो गवर्नर जनरल है उसको औपचारिक तौर पर तो कह दिया गया कि आप सेंट्रल अथॉरिटी बन गए हैं भाई, आपके अंडर में बॉम्बे और मद्रास के गवर्नर्स आ गए, लेकिन उसमें एक क्लॉज जोड़ दिया गया कि बॉम्बे और मद्रास के गवर्नर्स जो हैं युद्ध से शांति से जुड़े हुए मामले आपसे बात करके और तब फैसले लेंगे, लेकिन आपात स्थिति में वो कुछ भी कर सकते हैं, इमरजेंसी सिचुएशन में वो अपने से फैसले ले सकते हैं। अब ये इतना अस्पष्ट शब्द है आपात स्थिति, कैसे डिसाइड होगा कि आपात स्थिति है कि नहीं, उसके लिए तो कुछ लिख के भेजा नहीं। तो बॉम्बे और मद्रास वाले क्या करते थे, युद्ध शुरू कर देते थे, बोलते थे कि भाई आपात स्थिति था, इमरजेंसी में क्या करते, तुमसे पूछने जाते, कर दिए युद्ध शुरू कर दिए। बात मानते नहीं थे गवर्नर जनरल का, कहने को सेंट्रल अथॉरिटी हो गया गवर्नर जनरल, लेकिन ना बॉम्बे और मद्रास वाले मांग रहे थे, काउंसिल अपने हाथ में था नहीं, तो गवर्नर जनरल बेसिकली उस समय बहुत ही कमजोर व्यक्ति था। कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट का गठन किया गया, ठीक है, कलकत्ता में सुप्रीम कोर्ट का गठन करने का मतलब एक न्यायिक ढांचे की शुरुआत की गई। हालांकि न्यायिक ढांचा पहले से था, एक मेयर कोर्ट चलता था, बहुत सारे कोर्ट छोटे मोटे एस्टेब्लिश करने की कोशिश हुई थी, लेकिन सुप्रीम कोर्ट बनाकर कलकत्ता में अंग्रेजों ने ये शुरू किया कि एक न्यायिक सेंट्रलाइज सिस्टम भी हमको चाहिए। और इस कलकत्ता के सुप्रीम कोर्ट के अंदर में ही आ गया गवर्नर जनरल, उसकी काउंसिल इसी के अधिकारिता में, अधिकारिता में मतलब इनके खिलाफ भी मामला होगा तो सुप्रीम कोर्ट में उस पर सुनवाई होगी। कंपनी के सर्वेंट्स वो भी आ जाएंगे इसमें अधिकारिता में, क्षेत्राधिकार जुरिस्डिक्शन जिसको जुरिस्डिक्शन जिसको बोलते हैं, इनके क्षेत्राधिकार में ये आ गए। कौन नहीं आया? सिर्फ ब्रिटिश नागरिक नहीं आए, जो बाद में आएंगे, जो भारत में रहने वाले ब्रिटिश नागरिक हैं, कंपनी के सर्वेंट्स नहीं। लेकिन इसमें भी बहुत वेग तरीके का प्रोविजन था कि कलकत्ता में एक सुप्रीम कोर्ट का गठन हुआ, एलिजा इम्पे इंग्लैंड से आए मुख्य न्यायाधीश बनकर, वन प्लस थ्री का था, एक मुख्य न्यायाधीश होगा और तीन और जजेस होंगे।
तो एलिजा एम्पे को इंग्लैंड से बुलाया गया और सारे जजेस वहीं से आते थे। यहाँ तो जज का कोई स्कोप था नहीं, किसको बनाते, तो प्रोफेशनल जज आते थे जो वहाँ के कोर्ट में सुनवाई करते थे। तो एलिजा एम्पे पहले मुख्य न्यायाधीश थे। लेकिन एम्पे साहब जो थे हेस्टिंग के बहुत पुराने और प्यारे मित्र थे, इसीलिए नंद कुमार को फांसी हो गई। क्यों फांसी हो गई? क्योंकि हेस्टिंग्स ने जब मामला उठाया तो नंद कुमार का मामला चला गया सुप्रीम कोर्ट और सुप्रीम कोर्ट ने उसको फांसी दे दिया। सुप्रीम कोर्ट ने फांसी दिया, उसके बाद इन्होंने कहा नंद कुमार ने कि भाई हमको किंग की काउंसिल में अपील करने का अधिकार मिले। उसने रिजेक्ट कर दिया, बोला जल्दी से टांग दो इसको, मेरे दोस्त के खिलाफ इसने इतना बड़ा षड्यंत्र किया है, इसको टांग दो। हालांकि वॉरेन हेस्टिंग्स ने वाकई रिश्वत ली थी और वो सही बात थी। लेकिन यहां भी क्या हुआ, यहां भी क्षेत्राधिकार स्पष्ट नहीं हुआ। मतलब सुप्रीम कोर्ट के अंदर में क्या आएगा, गवर्नर जनरल की काउंसिल किस बात की सुनवाई करेगी और सुप्रीम कोर्ट किस बात की सुनवाई करेगी, दोनों सुनवाई कर रहे हैं। इसमें एक शब्द दे दिया गया कि ऑल ब्रिटिश सब्जेक्ट्स पर इसका अधिकारिता है क्षेत्राधिकार में। अब ऑल ब्रिटिश सब्जेक्ट अपने आप में एक वेग टर्म है। ऑल ब्रिटिश सब्जेक्ट से क्या माने, ब्रिटिश सब्जेक्ट कौन है, जीजी है ब्रिटिश सब्जेक्ट या नहीं है, एरिया है, कितना एरिया है, तो कोई भी चीजें तय नहीं हुई। और इस एक एक्सप्रेशन की वजह से सुप्रीम कोर्ट ने ये माना कि जहां जहां कंपनी का अधिकार है और जितने कंपनी के सर्वेंट हैं इंक्लूडिंग जीजी और गवर्नर जनरल और उसकी काउंसिल, वो मेरे क्षेत्राधिकार में आते हैं। लॉ कौन सा फॉलो कर रहा है वो आदमी, इंग्लैंड से आया है, इंग्लैंड का कानून पढ़ के आया है, भारत में बैठकर वो इंग्लैंड का कानून चला रहा है, ठीक है। इसीलिए हमारे गांव में कहते हैं कि ज्यादा कानून मत झाड़ो, बाहर से जब कोई आ जाता है ना, तो हमारे जो छोटे शहर या गांव हैं उसमें आप पुराने लोगों से या फिर अपने दोस्तों से ही बात कर लीजिएगा, तो लोग बोलेंगे कि ज़्यादा कानून मत झाड़ो, बाहर से जो कानून पढ़ के आए हो। यही हाल इनका था, इंग्लैंड से कानून पढ़ के आए हैं इंडिया और यहाँ पर कानून झाड़ रहे थे। हिंदू और मुस्लिम्स को हिंदू लॉ और मोहम्मडन लॉ के हिसाब से उनके फैसले नहीं हो रहे थे, बल्कि अंग्रेजों के कानून के हिसाब से हो रहे थे। मतलब लोगों में सुप्रीम कोर्ट की स्थापना के बाद भी एक असंतोष ये हो गया कि उनके पर्सनल लॉज में सुप्रीम कोर्ट इंटरफेयर बहुत ज्यादा कर रहा था। गवर्नर जनरल की काउंसिल को परेशान करके रखा हुआ था, तो गवर्नर जनरल की काउंसिल के साथ सुप्रीम कोर्ट की टकराहट शुरू हो गई बहुत ज्यादा सत्रह सौ तिहत्तर के एक्ट के बाद, ठीक है।
कंपनी के कर्मचारियों द्वारा निजी व्यापार पर उपहार लेने पर रिश्वत आदि पर प्रतिबंध लग गया। तो ये सारे प्रावधान थे जो सत्रह सौ तिहत्तर की रेगुलेटिंग एक्ट के प्रावधान थे। क्या क्या कमियां थी मैंने बता दिया है। जीजी को रिस्पॉन्सिबिलिटी दिया गया लेकिन अथॉरिटी नहीं दी गई। इसके पास वीटो पावर नहीं था। अगर बहुमत के आधार पर कोई फैसला हुआ, गवर्नर जनरल बंगाल का चाह के भी उसको रोक नहीं सकता था, कोई वीटो नहीं लगा सकता था। इसी तरह काउंसिल के बहुमत का मोहताज था ये, अपने फैसले नहीं ले सकता था। कंपनी के डायरेक्टर्स को जवाबदेह था, आंसरेबल किसके प्रति था? कंपनी के डायरेक्टर्स को। असली शक्तियां गवर्नर और सबऑर्डिनेट के पास थीं, क्योंकि अंडर में तो डाल दिया गया गवर्नर को, गवर्नर बात ही नहीं मानते थे, सबऑर्डिनेट्स बात नहीं मानते थे, और असली पावर उन्होंने कंज्यूम करके रखा था, ये पपेट था। ठीक है। दूसरी कमी ये थी कि एससी यानी सुप्रीम कोर्ट का क्षेत्राधिकार स्पष्ट नहीं था और शक्तियां भी स्पष्ट नहीं थी। कह दिया गया कि ऑल ब्रिटिश सब्जेक्ट्स, इसके अर्थ में अस्पष्टता थी। कोर्ट और काउंसिल में टकराव बढ़ गया। हिंदू मुसलमानों के पर्सनल लॉ में हस्तक्षेप हुआ तो लोग असंतोष में आ गए। नेटिव जो यहाँ के लोग थे, ब्रिटिश नागरिक इसकी अधिकारिता से बाहर थे, जो बाद में मिलेगा। तो कुल मिलाकर क्या था, यहाँ दो ढांचा बनना शुरू हो गया कि भाई गवर्नर जनरल की काउंसिल को हम मान लेते हैं कार्यपालिका, जो कि थी भी, वही सारे डिसीजंस लेती थी, और सुप्रीम कोर्ट बन गया तो न्यायपालिका का ढांचा बन गया। लेकिन कार्यपालिका और न्यायपालिका की शक्तियों में कहीं अंतर नहीं दिखता था, वो बहुत वेग था, तो इसलिए टकराहट ज्यादा हो रही थी। और भारतीयों के लिए कोई अलग से व्यवस्था नहीं की गई। भारतीयों के लिए मतलब अकाल पड़ा हुआ था, इनके कंसर्न में था, इनका मकसद था कि इसको भी हम काउंटर करेंगे, लेकिन अल्टीमेटली इन्होंने कुछ नहीं किया। ठीक है, द्वैध शासन से जो उपजे हालात थे वो भी तो इनके मकसद में था, लेकिन इन्होंने किया नहीं कुछ। अगर महत्व की बात करेंगे तो पहली बार भारत में केंद्रीय प्रशासन की नींव रखी गई, मतलब गवर्नर जनरल की काउंसिल बना दी गई। गवर्नर जनरल की, भाई बंगाल का गवर्नर अब गवर्नर जनरल हो गया बंगाल का, उसके अंदर में मद्रास और बॉम्बे की प्रेसिडेंसी को डाल दिया गया। तो केंद्रीय प्रशासन की नींव पहली बार भारत में बनी। कंपनी के राजनीतिक और प्रशासनिक कार्यों को पहली बार मान्यता मिली। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि हम जब देखेंगे तो हमको लगेगा कि भाई रेगुलेट करने के लिए अगर किया था तो मान्यता कैसे मिली राजनीतिक प्रशासनिक कार्य को? जैसा मैंने बताया इनकी मजबूरी थी। बता दिया गया कि भाई ये गवर्नर जनरल है, अगर इसकी काउंसिल है, प्रेसिडेंसीज इसके अंदर में होंगी, ये ऐसे ऐसे शासन करेगा, यानी कि मान्यता दी गई। ठीक है, व्यापारिक अभी तक क्या था, कंपनी सिर्फ व्यापार कर रही है, उसको मान्यता सिर्फ व्यापार के लिए है, बाकी तो उसने ऐसे ही अडॉप्ट कर लिया है, ढांचा खड़ा कर लिया है, सेना खड़ा कर लिया, प्रशासनिक व्यवस्था खड़ा कर लिया, सरकार ने नहीं कहा था करने के लिए। लेकिन सत्रह सौ तिहत्तर में सरकार ने ये मान लिया कि भाई ठीक है, आपकी राजनीतिक शक्तियां इतनी हैं, लेकिन सीमा है उस पर।
न्यायिक संरचना में महत्वपूर्ण बदलाव हो गया, ये हम देख चुके हैं। और सबसे बढ़कर यहीं से भारत के संवैधानिक इतिहास की शुरुआत होती है। ठीक है, आज की क्लास थोड़ी सी लंबी होने वाली है, तो मैं पहले ही बता दूं, ये बेस अगर बना रहेगा इसमें ज़्यादा टाइम लगेगा, फिर आगे कम टाइम लगेगा। ठीक, अब अगला है सत्रह सौ इक्यासी का संशोधन अधिनियम। सत्रह सौ इक्यासी में समझ में आया कि भाई सत्रह सौ तिहत्तर के रेगुलेटिंग एक्ट में सरकार को लगा कि बहुत सारी खामियां रह गई हैं और बहुत सारी गलतियां हो गई हैं। सबसे बड़ी गलती क्या हो गई है कि गवर्नर जनरल को केंद्रीय प्रशासनिक एक व्यक्ति तो बनाया गया, नींव तो रखी गई, सेंट्रल अथॉरिटी बनाने की कोशिश हुई, लेकिन उसको पावर नहीं दिया गया। पावर ज़्यादा हो गया है सुप्रीम कोर्ट का, कभी भी गवर्नर जनरल की काउंसिल को रगड़ देता है। तो इसका जो सत्रह सौ इक्यासी में जो संशोधन अधिनियम है, जिसको एक्ट ऑफ सेटलमेंट भी कहते हैं, बंदोबस्त कानून या फिर एक्ट ऑफ सेटलमेंट, इसका मकसद ही ये था कि जो सत्रह सौ तिहत्तर में गलती हो गई है उसको सुधार दें, संशोधन कर दें। तो संशोधन हुआ और मूल संशोधन सिर्फ गवर्नर जनरल की शक्ति और सुप्रीम कोर्ट की शक्ति में अंतर करने के लिए था। और इसमें किया यह गया कि गवर्नर जनरल की शक्ति को सुप्रीम कोर्ट की शक्ति के हिसाब से बहुत ज़्यादा बढ़ा दिया गया। अभी तक क्या था, सुप्रीम कोर्ट डोमिनेंस रखता था, अब गवर्नर जनरल की काउंसिल की शक्ति को बढ़ा दिया जाएगा। क्या क्या किया गया? गवर्नर जनरल की परिषद इंक्लूडिंग गवर्नर जनरल, कंपनी के सर्वेंट्स, सुप्रीम कोर्ट को कहा गया कि भाई तुम बहुत हीरो बन लिए पिछले कुछ सालों में, ये तुम्हारे अधिकारिता से बाहर है। मतलब क्या हुआ कि ये अपने पदावधि के दौरान जो भी फैसले ले रहे हैं उसके लिए उनको रगड़ना बंद करो, उनके खिलाफ मामला लेना बंद करो, आप नहीं करेंगे सुनवाई उसकी। इनकी पदावधि में मतलब कार्यकाल में जो ये फैसले ले रहे हैं इसके लिए आप आंसरेबल नहीं करेंगे। पहली चीज़ ये हुई, गवर्नर जनरल की परिषद और कंपनी के सर्वेंट्स इसकी अधिकारिता से बाहर हो गए। सुप्रीम कोर्ट को बोला गया कि बॉम्बे और बाकी सब जगहों का मामला छोड़ दो, सिर्फ कलकत्ता का मामला सुनो, बाकी कोई मामला सुनने की जरूरत नहीं है। अभी तक क्या होता था कि जितने मामले अपील के तौर पर आते थे, एक तो ओरिजिनली फैसला ले रहा था सुप्रीम कोर्ट, दूसरा अपील मतलब प्रांत में जो न्यायालय थे वहां से जो मामले अपील की सुनवाई के लिए आते थे, अपील करते थे लोग सुप्रीम कोर्ट में, वो भी ये सुन रहा था सुप्रीम कोर्ट। इसको कहा गया कि प्रोविंशियल कोर्ट की जो अपील की सुनवाई है वो अब गवर्नर जनरल की परिषद करेगी, जो कि फाइनल कोर्ट ऑफ अपील होगी। ये राइट छीन लिया गया कि अब आप प्रोविंशियल कोर्ट से आए हुए मामलों की अपील नहीं सुनेंगे, ठीक है। वो कौन सुनेगा? गवर्नर जनरल की काउंसिल सुनेगी और वो जो फैसला लेगी, लेगी वो फाइनल कोर्ट ऑफ अपील वही है। राजस्व से संबंधित जितने मामले हैं वो भी सुप्रीम कोर्ट से लेकर गवर्नमेंट, गवर्नर जनरल की परिषद को दे दिया गया। हिंदू मुस्लिम लोगों के मुकदमों की पर्सनल लॉ के हिसाब से सुनवाई का आदेश दिया गया कि भाई हिंदू अगर है तो हिंदू लॉ के हिसाब से फैसला दीजिए, मोहम्मडन है मुस्लिम है तो मोहम्मडन लॉ के हिसाब से दीजिए, पर्सनल लॉ में हस्तक्षेप मत कीजिए। तो मूल रूप से क्या हुआ, यहाँ सिर्फ गवर्नर जनरल की परिषद में राजस्व के भी मामले आ गए। गवर्नर जनरल की परिषद अधिकारिता से सुप्रीम कोर्ट के बाहर हो गई, मुक्त हो गई। गवर्नर जनरल की परिषद के पास प्रोविंशियल कोर्ट की सुनवाई जो अपील थी उसकी सुनवाई आ गई, ठीक है। और कहा गया हिंदू मुस्लिम लोगों के मुकदमों के पर्सनल लॉ के हिसाब से सुनवाई कीजिए। मतलब सुप्रीम कोर्ट कहाँ रह गया अब? यहां था गवर्नर जनरल और उसकी काउंसिल, यहां था सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। दोनों में लड़ाई चलते रहती थी, टकराव की स्थिति थी। अब की स्थिति हो गई गवर्नर जनरल यहां हो गया, सुप्रीम कोर्ट यहां रह गया। समझ रहे हैं? इसमें से इसके अधिकारिता से इसको बाहर, जीजी की काउंसिल और कंपनी के सर्वेंट भी बाहर हो गए। यहां पर आपको राजस्व से संबंधित मामले अब ये सुनेगा, अपीलीय सुनवाई ये करेगा। इसका पावर बहुत ज्यादा बढ़ा दिया गया और सुप्रीम कोर्ट का पावर बहुत ज्यादा कम कर दिया गया। प्रभाव क्या हुआ? पहली बार कार्यपालिका और न्यायपालिका की अधिकारिता में पृथक्करण हुआ और बता दिया गया कि भाई आप ये करेंगे और आप ये करेंगे। गवर्नमेंट जनरल की परिषद को एससी की तुलना में बहुत ज्यादा शक्ति दे दी गई, यानी यहां से गवर्नमेंट जन, गवर्नर जनरल प्रभाव में आना शुरू हुआ। लेकिन ध्यान रखिए कि गवर्नमेंट गवर्नर जनरल अभी भी उसी स्थिति में है, काउंसिल का मोहताज ही है, ठीक है। बाकी शक्तियां तो मिल गई। सत्रह सौ चौरासी में एक बहुत युवा प्रधानमंत्री था ब्रिटेन में, पिट, विलियम पिट। पिट ने फिर कमिटीज बनाई और कुछ मामलों में कमिटीज की सिफारिश पर एक एक्ट बना जिसको सत्रह सौ चौरासी का पिट्स इंडिया एक्ट कहते हैं। इसमें बदलाव आए कुछ। क्या क्या बदलाव आए? अभी तक यहां रेगुलेशन चल रहा है। सत्रह सौ इक्यासी बेसिकली सिर्फ उस गलती को सुधारने का है जो सत्रह सौ तिहत्तर में कुछ रेगुलेशन रेगुलेटिंग एक्ट में गलतियां हुई थी ब्रिटिश गवर्नमेंट से, उसी के संशोधन के लिए सत्रह सौ इक्यासी आया था। लेकिन सत्रह सौ चौरासी अब नियंत्रण को बढ़ाने की बात है, अब रेगुलेशन नहीं, ये नियंत्रण करना चाहता है, शुरू करना चाहता है। तो कुछ बदलाव करने के लिए सबसे पहला बदलाव तो किया गया कि कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को कंट्रोल करना पड़ेगा। पिट ने सोचा कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को कंट्रोल करने के लिए इंग्लैंड में एक और बॉडी बना दिया जिसको बोर्ड ऑफ कंट्रोल कहते हैं। बोर्ड ऑफ कंट्रोल में छह मेंबर्स रहते थे, समझ रहे हैं? कोर्ट ऑफ डायरेक्टर किसके प्रतिनिधित्व कर रहा है? कंपनी का। ब्रिटिश गवर्नमेंट का प्रतिनिधित्व करने के लिए एक नया बॉडी बनाया गया जिसको कहते हैं बोर्ड ऑफ कंट्रोल। ब्रिटिश सरकार का प्रतिनिधित्व ये करेगी और क्या करेगी, इसको कंट्रोल करेगी। कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स मतलब कंपनी के डायरेक्टर्स को कंट्रोल करने के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल बनाया गया। छह मेंबर में एक राज्य सचिव ब्रिटेन का, वित्त मंत्री ब्रिटेन का, चार privy purse sorry privy council के मेंबर। और इन प्रिवी काउंसिल के मेंबर्स का सिलेक्शन कौन कर रहा है, नॉमिनेट कौन कर रहा है? ये ये कर रहा है किंग, राजा। जाहिर सी बात है इसकी संरचना में ही क्या है, इसकी संरचना में ही यह ब्रिटिश सरकार के एक एजेंट की तरह है बोर्ड ऑफ कंट्रोल। किसको कंट्रोल करेगा? डायरेक्टर्स को, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर्स को। तो अब यहां से दिखेगा पिट ने कंट्रोल करना शुरू किया है, यहां से दिखेगा। सीओडी जो है उसको कहा गया कि भाई अब दो संस्थाएं होगी ना। सीओडी को कहा गया कि आप अब सिर्फ व्यापारिक मामले देखिए, राजनीतिक प्रशासनिक मामला हमारा ये बालक देख लेगा। बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो बनाया वो इसी मकसद से तो बनाया था, ऐसे तो बनाया नहीं कि एक छह मेंबर का टीम बना देते हैं चलो देखते रहना। इसलिए बनाया था कि भाई राजनीतिक प्रशासनिक मामले में ही ब्रिटिश गवर्नमेंट की आंख में चुभ रहा था, तो राजनीतिक और प्रशासनिक मामले को संभालने के लिए बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अंडर में डाल दिया राजनीतिक प्रशासनिक उसका एडमिनिस्ट्रेशन पूरा जो है। और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर जो अभी तक कुछ भी कर रहा था, एग्जीक्यूटिव फैसले भी ले रहा था, प्रशासनिक फैसले भी ले रहा था, उसको कहा कि अब नहीं लेने की जरूरत है, सिर्फ व्यापारिक। और मजेदार बात है कि व्यापारिक मामले इधर रख दिया, लेकिन राजस्व से जुड़े जो मामले थे सेना, ठीक है, इन सब से जुड़े मामले दे दिया बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अंडर में। इनको कहा कि सिर्फ व्यापार कीजिए, राजस्व से संबंधित एडमिनिस्ट्रेशन भी हम ही देखेंगे, बोर्ड ऑफ कंट्रोल देखेगा। तो व्यापारिक नियंत्रण सीओडी के पास रह गया और राजनीतिक प्रशासनिक नियंत्रण बोर्ड ऑफ कंट्रोल करने लगा। बोर्ड ऑफ कंट्रोल गवर्नर चुनता था, कंपनी के सारे रिकॉर्ड तक उसकी पहुंच थी, मांग लेता था। सेना, सिविल और राजस्व से जुड़े मामलों की भी अधिकारिता बोर्ड ऑफ कंट्रोल के अंडर में आ गई, मतलब ऑलमोस्ट अधिकार इसने ले लिया। ये बदलाव कहाँ हो रहा है? इंग्लैंड में। इंग्लैंड में ही दोनों बैठा हुआ है, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर भी और बोर्ड ऑफ कंट्रोल भी, ठीक है। भारत में क्या बदलाव हुआ? पहली बार एक एक्सप्रेशन आया, टेरिटरी ऑफ ब्रिटिश पोजेशन, मतलब ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र। और ये क्षेत्र कौन सा है? कंपनी का जितना भी एरिया है अब कहलाएगा ब्रिटिश आधिपत्य का क्षेत्र। यहां से सरकार की एंट्री होती है, ठीक है। ध्यान रखिए, ये शासन कंपनी का ही चल रहा है, सरकार का शासन कब आएगा? क्राउन का शासन आएगा अठारह सौ अट्ठावन में, लेकिन वहां तक धीरे धीरे पहुंचे हैं ना। कंपनी का ही शासन है, रेगुलेट भी हुआ और अब कंट्रोल बढ़ रहा है। गवर्नर जनरल को लेकर चार लोग थे काउंसिल में, कभी कोई बात नहीं सुनता था। सबसे पहले किया गवर्नर जनरल की परिषद में सदस्य की संख्या कर दिया तीन। उससे क्या हुआ, जब तीन सदस्य कर दिया और इसमें भी कर दिया एक किंग की सेना का सेनापति रहेगा, यानी कमांडर इन चीफ रहेगा। इसका मकसद क्या है कि गवर्नर जनरल की परिषद में तीन सदस्य कर दीजिए और उसको कास्टिंग वोट का अधिकार दे दीजिए, मतलब जहां मामला फंस जाए, टाई हो जाए, बराबर पर आ जाए, मान लीजिए एक एक की बराबरी पर कोई फैसला है, गवर्नमेंट जो गवर्नर जनरल है उसको कास्टिंग वोट का अधिकार हो गया। मतलब अगर दो लोग इसके किसी फैसले के विपक्ष में हैं और एक ही व्यक्ति इसके पक्ष में है तो ये कास्टिंग वोट इधर देगा गवर्नर जनरल और ये रेजोल्यूशन पास हो जाएगा। समझ रहे हैं? तो कास्टिंग वोट का अधिकार देने की वजह से सिर्फ एक मेंबर भी अगर काउंसिल में उसके पक्ष में रहा तो वो कोई भी अपनी बात मनवा लेगा। इस तरह से गवर्नर जनरल पावरफुल हो गया, शक्तिशाली हो गया। तो इन दोनों को एक साथ आपको पढ़ना है। परिषद में एक सदस्य कम कर दिया गया, तीन सदस्य हुए, इसमें भी कह दिया गया कि एक किंग की सेना का सेनापति होगा और जीजी को कास्टिंग वोट दे दिया गया तो शक्ति बढ़ गई।
मद्रास और बॉम्बे जो अभी तक ऐसे तो बना दिया गया था उसको सबऑर्डिनेट, लेकिन असली सबऑर्डिनेट नहीं बनाया गया था। वो सिर्फ कहा गया था कि भाई आपातकाल में तुम चाहे जो करो, लेकिन अब कहा गया कि नहीं, बंगाल का गवर्नर जनरल मद्रास और बॉम्बे प्रेसिडेंसी के जो गवर्नर जनरल होंगे उनका के ऊपर होगा और ये दोनों इसके सबऑर्डिनेट होंगे, उसकी बात को मानना पड़ेगा। स्पष्ट नियंत्रण दे दिया गया मद्रास और बॉम्बे के प्रेसिडेंसीज को के ऊपर बंगाल के प्रेसिडेंसी को। बस ये हुआ कि भाई सीओडी पहले से था, गवर्नर जनरल बेचारा सीओडी को रिपोर्ट करता था, माई बाप कहता था, वही चुन के भेजते थे ना वहां से। अब ये हुआ कि इनके एक और पापा आ गए, मतलब इनके दो दो पापा हो गए, मजाक का टर्म है, मतलब दो अथॉरिटीज हो गई, सीओडी और बीओसी, बोर्ड ऑफ कंट्रोल भी और कोर्ट ऑफ डायरेक्टर भी, इनको दोनों के अंडर में काम करना था। कमियां क्या थी? सबसे बड़ी कमी तो यही थी कि भाई गवर्नर जनरल के अब दो मास्टर हो गए, लेकिन इसका एक लूपहोल भी था। गवर्नर जनरल का दो मास्टर होने का सबसे बड़ा लूपहोल था कि अब गवर्नर जनरल चाहे तो खेल कर सकता था, कोर्ट ऑफ डायरेक्टर को बताएगा कि बोर्ड ऑफ कंट्रोल ने ये बदमाशी की है, बोर्ड ऑफ कंट्रोल को उनके खिलाफ कुछ भड़काएगा और अपने मन की कर लेगा, तो इजी प्ले का मौका मिल गया उसको। गवर्नर जनरल अभी भी काउंसिल के बहुमत के खिलाफ नहीं जा सकता है, ये बात ध्यान रखना है। लेकिन बस काउंसिल की संरचना ऐसी हो गई कि अब एक भी व्यक्ति उसके साथ रहा तो वो अपनी बात मनवा लेगा। सत्रह सौ छियासी में एक और एक्ट आया। कहां तक पहुंच गए हम? सत्रह सौ चौरासी में। सत्रह सौ छियासी में एक एक्ट आया जिसका सिर्फ एक मकसद था कि पिट चाहते थे, पिट जो कि इंग्लैंड का पीएम था उस समय और यंगेस्ट पीएम था, सत्रह सौ चौरासी में ले आए और देखा कि यार इन सब चीज ठीक है लेकिन इससे बात नहीं बनेगी, एक काबिल आदमी भी चाहिए, एक गवर्नर जनरल ऐसे रहेगा तो मतलब ऐसे लिजलिजा टाइप से, भ्रष्ट टाइप से गवर्नमेंट गवर्नर जनरल से बात नहीं बनेगी। तो पिट ने अप्रोच किया कॉर्नवालिस को और कॉर्नवालिस को कहा कि भैया अनुरोध है, प्लीज जाके इंडिया में गवर्नर जनरल बन जाओ। कॉर्नवालिस काबिल आदमी था, उसने कहा चल तो जाएंगे लेकिन जो तुम्हारी व्यवस्था है उसमें नहीं जाएंगे, उसमें एक आध चेंज करो। तो पिट ने पूछा कि बताओ भाई क्या चेंज करना है, जैसा बोलोगे वैसा कर देंगे भाई, जाके किसी तरीके से संभाल लो मामला, ठीक है, हम चाहते हैं कि धीरे धीरे अपना मामला ठीक हो वहाँ पर। तो कॉर्नवालिस ने बेसिकली दो शर्तें जो रखी वो गवर्नर जनरल की ताकत बढ़ाने की शर्तें थीं, लेकिन ध्यान ये रखिए कि सत्रह सौ छियासी का एक्ट सिर्फ और सिर्फ कॉर्नवालिस के लिए आया था, गवर्नर जनरल के लिए नहीं आया था।
मतलब किसी भी गवर्नर जनरल के लिए नहीं था, सिर्फ कॉर्नवालिस के लिए था। कॉर्नवालिस ने कहा कि मैं गवर्नर जनरल के साथ साथ कमांडर इन चीफ भी रहूंगा। ध्यान दीजिए, गवर्नर जनरल की काउंसिल में कितने मेंबर हैं? तीन, जिसमें से एक क्या है? निश्चित तौर पर कमांडर इन चीफ, किंग की सेना का, भारत में किंग की सेना का कमांडर इन चीफ है। ये बोला कि भाई तीन तो हैं, लेकिन कमांडर इन चीफ भी मैं ही रहूंगा, गवर्नर जनरल भी मैं ही रहूंगा। ठीक है। इफेक्टिवली क्या हुआ? वन प्लस थ्री का स्ट्रक्चर वन प्लस टू का हो गया। दूसरी बात क्या कही उसने कि विशेष मामलों में मुझे ये आज़ादी होनी चाहिए, ये अधिकार होना चाहिए कि विशेष मामलों में मैं अपनी काउंसिल के निर्णयों के खिलाफ भी फैसला ले सकूं। पिट ने तुरंत दोनों बातें मान ली। मैं मतलब कॉर्नवालिस अपनी काउंसिल के सदस्यों के निर्णय के जो बहुमत का फैसला होता था उसके खिलाफ विशेष मामलों में मैं जा सकूं, ये कॉर्नवालिस के लिए है। तो ये दो कंडीशंस उसने रखी और दोनों मान ली गई पिट के द्वारा, और इसीलिए ये एक्ट आया था सत्रह सौ छियासी। अब आएगा चार्टर अधिनियम। चार्टर बेसिकली क्या है? अधिकार पत्र। जैसे सोलह सौ में एक चार्टर मिला, और हर चार्टर में क्या होता है, बता दिया जाता है कि बीस साल के लिए और वहां व्यापार करो, फिर रिन्यू करा लेना, फिर एक चार्टर एक्ट आएगा, बीस साल के लिए और व्यापार करो, लेकिन ये ये कंडीशंस रहेंगे, फिर रिन्यू करा लेना। तो आप अब यहां से देखिएगा कि सत्रह सौ तिरानवे के बाद अठारह सौ तेरह का चार्टर आएगा, यानी बीस साल। अठारह सौ तेरह के बाद अठारह सौ तैंतीस का चार्टर आएगा, यानी बीस साल के लिए और अनुमति दे दी जाएगी। और अठारह सौ तैंतीस के बाद अठारह सौ तिरपन का अंतिम चार्टर एक्ट आएगा जो बीस साल का है। यानी हर बार चार्टर एक्ट बीस बीस साल के ड्यूरेशन को कंपनी के व्यापार के अधिकार को बढ़ाते जाएगी और अठारह सौ तिरपन में कोई समय सीमा नहीं देगी कि बीस साल, और संकेत हो जाएगा कि अब कंपनी का शासन खत्म होने वाला है। तो आइए देख लेते हैं मकसद इसका क्या था। व्यापार के, कंपनी के व्यापार के एक अधिकार को बीस साल के लिए और बढ़ा देना। प्रावधान क्या किया गया? पिछले एक्ट में जो कॉर्नवालिस को छूट दी गई थी वो बंगाल के गवर्नर, गवर्नर जनरल।
जो आने वाले हैं और प्रांतों के गवर्नर्स, सबको ये छूट दे दी गई। और छूट क्या थी? छूट थी कि काउंसिल के निर्णयों के खिलाफ फैसला लेने का अधिकार दे दिया। तो यहाँ पहली बार जाकर सत्रह सौ तिरानवे में, आइडियली कार्नवालिस वो पावर ले चुका था सत्रह सौ छियासी में, लेकिन सत्रह सौ तिरानवे में सभी गवर्नर्स के लिए और गवर्नर जनरल के लिए, आने वाले गवर्नर जनरल के लिए ये ताकत दे दी गई, छूट दे दी गई, तो शक्ति का विस्तार हो गया। काउंसिल का मोहताज अब ये यहाँ सत्रह सौ तिरानवे में नहीं रह गया। मतलब ये हुआ कि अब काउंसिल इसके हिसाब से चलेगी, काउंसिल के ऊपर गवर्नर जनरल की धौंस जमेगी, ठीक है, इसके निर्णय माने जाएंगे। आप बहुमत से फैसला ले लीजिए, गवर्नर जनरल नहीं, गवर्नर जनरल की काउंसिल ने कहा कि नहीं नहीं, हमें लगता है तीन एक के बहुमत से या दो एक के बहुमत से लगता है कि हमें युद्ध नहीं करना चाहिए। गवर्नर जनरल बोलेगा कि मुझे लगता है ना इतना काफ़ी है, अटैक करो। तो काउंसिल का अब यहाँ कोई बहुत रोल नहीं बचा, गवर्नर जनरल का रोल बढ़ गया। एक रेगुलर कोड ऑफ रेगुलेशन जारी हुआ बंगाल के लिए और कहा गया कि जो भी नागरिक अधिकार हैं बंगाल में, भारतीयों के संपत्ति और व्यक्ति से जुड़े अधिकार हैं, उनको कोडिफाई कर दिया गया है इसमें। और ये कहा गया कि अदालतों के लिए फैसले इसी के आधार पर, रेगुलर कोड ऑफ रेगुलेशन के आधार पर सुनाना बाध्यकारी होगा। <coughs> आप देख रहे हैं कि पहले क्या हस्तक्षेप किया गया कि पर्सनल लॉ के हिसाब से सुप्रीम कोर्ट फैसला सुनाए। भाई वहां की सरकार को यह भी तो चिंता है कि वहां विद्रोह ना हो, तो एक एक छोटी छोटी सहूलियतें अब देना शुरू हुआ। तो सत्रह सौ तिरानवे में पहली बार ये बात आई कि एक हम रेगुलेशन बना के दे रहे हैं, कोडिफाई करके दे रहे हैं, इसी के हिसाब से फैसले लो और इसी के हिसाब से नागरिक अधिकार भी दो वहां बंगाल में। लेकिन बंगाल की बात हो रही है, भारतीयों के संपत्ति और व्यक्ति के अधिकारों को कोडिफाई किया गया। साथ ही कहा गया कि बीओसी यानी बोर्ड ऑफ कंट्रोल जो है, जो इंग्लैंड में बैठा हुआ है, उसके खर्चे अब भारतीय राजस्व से आएंगे, ब्रिटिश गवर्नमेंट से पैसा मत लो, तुम्हारे लिए काम कर रहा है। बीओसी क्या काम कर रहा है? वहां से आपकी राजनीतिक और प्रशासनिक मामलों को देख रहा है, आपको गवर्न कर रहा है, डायरेक्शन दे रहा है। इसका पैसा ब्रिटिश गवर्नमेंट क्यों उठाएगी भाई, आप उठाइए, भारतीय राजस्व से इसको पैसा दीजिए, ठीक है, <clears throat> मतलब कंपनी के राजस्व से पैसा दीजिए। गवर्नर जनरल, ये ध्यान है ना कि अभी कंपनी का शासन चल रहा है, ठीक है, गवर्नर जनरल, गवर्नर और कमांडर इन चीफ, अभी तक इनकी नियुक्ति क्या होती थी? <coughs> क्राउन के हिसाब से नहीं होती थी, लेकिन ये अनिवार्य कर दिया गया सत्रह सौ तिरानवे में कि गवर्नर जनरल, गवर्नर और कमांडर इन चीफ की नियुक्ति में क्राउन की सहमति जरूरी है। करिए आप ही, ठीक है, कंपनी के डायरेक्टर्स ही करेंगे, उसमें दिक्कत नहीं है, लेकिन हमसे सहमति लेके कीजिए। कमांडर इन चीफ के गवर्नर जनरल की काउंसिल का सदस्य होने की अनिवार्यता खत्म हो गई। मतलब अगर ऐसा ही व्यक्ति आ गया, मान लीजिए कमांडर इन चीफ ही है भारत में, किंग की सेना का सेनापति है, और उसी को गवर्नर जनरल बना दिए बंगाल का, तब तो ठीक है कि वो दोनों पद ले सकता है। अदरवाइज अनिवार्य रूप से ऐसा नहीं है कि कमांडर इन चीफ जो होगा उसको गवर्नर की काउंसिल में, गवर्नर जनरल की काउंसिल में होना ही हो, ये अनिवार्यता अब खत्म कर दी गई। ठीक है, अब आइए 1813 का चार्टर अधिनियम। और 1813 का जो वक्त है उस समय नेपोलियन की दहशत है पूरे यूरोप में। इतनी दहशत है कि नेपोलियन ने एक घोषणा कर रखा है 1806 में, जिसको कहते हैं कॉन्टिनेंटल ब्लॉकेड या फिर कॉन्टिनेंटल सिस्टम, और उसका वर्चस्व बढ़ते जा रहा है। वो बर्लिन में बैठा हुआ है, वो कहता है कि यूरोप में अंग्रेजों के साथ, ब्रिटिशर्स के साथ आप व्यापार नहीं करेंगे। जो लोग नहीं मानते हैं उस पर वो इन्वेजन कर देता है, अतिक्रमण कर देता है। जहां जहां वो जीत चुका है, जहां जहां अपने दायरे में ले चुका है, उन पर तो प्रतिबंधित ही कर दिया। इस परिस्थिति में ब्रिटेन के जो व्यापारी हैं वो कैसे व्यापार कर रहे होंगे? ब्रिटेन के व्यापारी इस स्थिति में आ गए हैं कि भाई अब स्मगलिंग करने पर मामला आ गया है, किसी तरीके से किसी यूरोपियन कंट्री में स्मगलिंग से अपना माल बेच रहे हैं क्योंकि पैसा नहीं है, एक्सपोर्ट इंपोर्ट दोनों क्रैश हो रहा है। अल्टीमेटली बहुत बड़ा इंपैक्ट नहीं आया, लेकिन फिर भी 20% 25% भाई वहां के जो कम्युनिटी है, मान लीजिए कोविड के बारे में अगर बात कहेंगे तो आप लास्ट में ये कहेंगे कि कोविड से बहुत ज्यादा नुकसान हुआ, लेकिन आपने कितना नुकसान सोचा था कि पूरा का पूरा कोलैप्स कर जाएगा, दुनिया की अर्थव्यवस्था हिल जाएगी, सब कुछ खत्म होने वाला है, ऐसा भाव आ रहा था ना जब कोविड का टाइम चल रहा था। अब असेसमेंट करेंगे तो लगेगा नहीं जितना सोचे थे उसकी तुलना में बहुत कम नुकसान हुआ, लेकिन उस समय वो नुकसान बहुत बड़ा था। तो इस तरह से जिस समय ये चल रहा था नेपोलियन का दौर, नेपोलियन बोनापार्टा का दौर, उस समय ब्रिटिश व्यापारी जो है कितने डरे हुए होंगे, भाई हमारा क्या होगा, हमको कहीं भेजने का शिप्स पर मनाही कर दिया है, ब्रिटिश जहाज नहीं जा पा रहे हैं कहीं दूसरे यूरोपीय देश में, तो हम कैसे व्यापार करेंगे और कैसे सरवाइव करेंगे।
और समझिए, ब्रिटिश व्यापारी यहाँ डरे हुए हैं, क्रोध में भी हैं। क्यों क्रोध में है, गुस्से में क्यों है? इसलिए कि एक तो हमको तुम व्यापार नहीं करने दे रहे हो, तुम मतलब नेपोलियन के उसकी वजह से हम व्यापार नहीं कर सकते, हम स्मगल कर रहे हैं, और दूसरी तरफ ईस्ट इंडिया कंपनी को तुमने भारत में मोनोपोली दे रखा है, एकाधिकार दे रखा है। तो 1813 का वक्त ये था जब ब्रिटेन में सरकार पर इस बात का दबाव बहुत ज्यादा था कि मोनोपोली खत्म करो, हमको भी जाने दो भारत, इधर तो यूरोप में नहीं कर पा रहे हैं, भारत में तो व्यापार करने दो हमको। बैकग्राउंड समझ रहे हैं? तो फैसले किस हिसाब से होंगे 1813 के चार्टर में? कंपनी के व्यापार के अधिकार को तो 20 साल के लिए बढ़ा दिया जाएगा, लेकिन चाय और चीन के साथ व्यापार को अगर छोड़ दें तो व्यापार का एकाधिकार खत्म हो जाएगा, क्योंकि ब्रिटेन में व्यापारी बहुत परेशान हैं, वो चाहते हैं कि हमको भी दे दो, जाओ जाएं हम वहां बिजनेस करें। तो तीन बातें हैं कि पहले तो 20 साल के लिए व्यापार के अधिकार को दिया गया, बढ़ाया गया, जो पहले से था, उनके पास एकाधिकार था, लेकिन मोनोपोली थी। मोनोपोली का मतलब क्या हुआ? और कोई कंपनी वहां जाकर व्यापार नहीं करेगी, भारत भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी ही व्यापार करेगी, ब्रिटेन की और कोई कंपनी वहां जाकर व्यापार नहीं करेगी। लेकिन अब कहा गया कि अब ऐसा नहीं है यार, तुम व्यापार करो उससे दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ इतना व्यापारी सब परेशान है, दिमाग खराब करके रखा हुआ है सब, एकाधिकार नहीं दे सकते, मोनोपोली नहीं दे सकते। और ये लोग चीन के साथ अफीम का व्यापार करते थे, तो इनको दो ही मोनोपोली दी गई, एक तो चाय की मोनोपोली दी गई कि चाय का व्यापार कीजिए और कोई व्यापारी नहीं करेगा ब्रिटेन का, और चीन के साथ जो अफीम का आप कारोबार कर रहे हैं वो भी कीजिए, उसमें भी दिक्कत नहीं है, लेकिन बाकी चीजें तो भाई सारे लोग करेंगे। और ब्रिटिश गवर्नर ने, गवर्नमेंट ने क्या किया कि एक लाइसेंसिंग सिस्टम देकर भेज दिया वहां से बाकी कंपनीज को कि जाइए अपना रोजी रोटी कीजिए, लाइसेंस का पैसा दे दीजिए, जाइए लाइसेंस ले लीजिए कि आप कर सकते हैं भारत में व्यापार। यहां एक और महत्वपूर्ण फैसला यह हुआ कि ब्रिटिश नागरिक जो अभी तक भारतीय अदालतों के क्षेत्राधिकार में नहीं थे, हमने क्या देखा था, सुप्रीम कोर्ट भी जब बना तो गवर्नर जनरल की काउंसिल और सिविल सर्वेंट, सॉरी जो कंपनी के सर्वेंट थे वो उनके अधिकार में आए थे पहली बार जब सत्रह सौ चौहत्तर में बना कलकत्ता में, लेकिन उस समय ब्रिटिश नागरिक नहीं आए थे। बाद में आगे क्या हुआ, अगले ही में सुप्रीम कोर्ट को कहा गया गवर्नर जनरल की काउंसिल भी आपके क्षेत्राधिकार से बाहर, कंपनी के सर्वेंट भी बाहर, ब्रिटिश अधिकार वो तो थे ही नहीं प्रेसिडेंट <coughs> ब्रिटिश सिटीजन। तो अब 1813 में पहली बार ब्रिटिश नागरिक भारतीय अदालतों के क्षेत्राधिकार में आ जाए। कुछ कल्चरल एक्टिविटीज में चीजें हुई, क्योंकि धीरे धीरे अब इंग्लैंड का माहौल बदल रहा था। तो भारतीय शिक्षा और साहित्य के प्रसार के लिए, बढ़ावे के लिए एक लाख रुपए का अनुदान ग्रांट किया गया और ईसाई मिशनरियों को अनुमति दी गई कि वो ईसाई धर्म का प्रचार प्रसार करने के लिए भारत में कर सकते हैं। ठीक है, एक महत्वपूर्ण बात ये कि लोकल गवर्नमेंट जो थे, स्थानीय सरकारें, उनको कहा गया कि आप टैक्स ले सकते हो। ठीक है, टैक्स लेने का अधिकार दिया गया। चलिए अब 1833 का चार्टर अधिनियम। 1833 का वक्त था जिस समय यूरोप में सुधारों का दौर चल रहा था। व्यक्ति की स्वतंत्रता, व्यक्ति के अधिकारों पर बातचीत चल रही थी, बहस चल रहा था। और जब भी किसी समाज में ऐसे सुधारों की बात चलेगी, वहाँ के जो भी राजनीतिक संस्थाएं हैं, प्रशासनिक संस्थाएं हैं, उसमें भी ये बात चलेगी, क्योंकि अलग-अलग मत के लोग आएंगे। इस बात पर बहस होगी कि आपके कॉलोनी में क्या आपने इतना अधिकार दे रखा है, क्या आप कुछ सोच रहे हैं या सिर्फ एक्सप्लॉइट कर रहे हैं। कुछ लोग तो होंगे ही जो इस दृष्टिकोण से सोचेंगे। तो 1830, 1833 के पास उस समय कई सारे स्लेवरी कानून, स्लेवरी को खत्म करने की बात हो रही है, फैक्ट्री एक्ट आ रहा है, मजदूरों को उनके अधिकारों की बात हो रही है। यूरोप में ये माहौल है। संसद में भारत में शासन पर ब्रिटेन में भी बहस हो रहा है। ठीक है, और दूसरी तरफ आपने 1813 में ब्रिटेन के व्यापारियों को छूट दी है कि जाइए लाइसेंस के साथ, उनका दबाव और सरकार पर बढ़ता जा रहा है कि भाई तुम इतना, तुम्हारा फेवरेट है जो कंपनी, एक कंपनी इतना पैसा कमा रहा है। एक तो कंपनी से सोचिए कितने लोग चिढ़े होंगे वहाँ, ब्रिटेन के जो बाकी व्यापारी होंगे वो कंपनी से कितना चिढ़ते होंगे, इतना पैसा कूट रहा है भाई, इतना पैसा कमा रहा है। समझ रहे हैं मानव की फितरत। हम भी कंपनी हैं, हम भी व्यापार करते हैं, हमको जाने नहीं देते हो, तुम्हारा इतना फेवरेट है, जाने भी दिए हो तो लाइसेंस लेके जाने देते हो, उसको पूरा एकदम साम्राज्य दे रखे हो। तो 1833 में इन सब माहौल में क्या हुआ, कुछ बातें, और ये बहुत महत्वपूर्ण है, यहाँ एक एक्सप्रेशन खत्म होगा और वो एक्सप्रेशन खत्म होगा बंगाल का गवर्नर जनरल। जैसे 1773 के रेगुलेटिंग एक्ट में एक एक्सप्रेशन आया कि बंगाल का गवर्नर अब भारत का गवर्नर जनरल, सॉरी बंगाल का गवर्नर जनरल होगा, और वो बना वॉरेन हेस्टिंग्स। इसी तरीके से एक नया एक्सप्रेशन आता है, बंगाल का गवर्नर जनरल अब भारत का गवर्नर जनरल होगा, और वो बना बेंटिक।
बात 1833 की हो रही है। बंगाल का गवर्नर जनरल अब क्या हो गया? वहां क्या किया गया था? बंगाल का गवर्नर को बंगाल का गवर्नर जनरल बोलेंगे, इससे क्या किया गया था, क्यों किया गया था? इसीलिए किया गया था ना कि मद्रास और बॉम्बे की प्रेसिडेंसी को इसमें डाल दें, इसके अधीन कर दें, थोड़ी सुप्रीमेसी होनी चाहिए, एक केंद्रीय ढांचा बने। तो क्या बंगाल का गवर्नर जनरल अब भारत का गवर्नर जनरल बन जाएगा? इससे क्या मैसेज जाएगा? इससे मैसेज जाएगा कि सुप्रीम पावर अब भारत का गवर्नर जनरल है, क्योंकि वो भारत का गवर्नर जनरल है, सारे टेरिटरी का बॉस है, सबसे ऊपर। तो कहा गया कि अब क्योंकि बंगाल का गवर्नर जनरल भारत का गवर्नर जनरल बन गया, इसलिए मद्रास और बॉम्बे के गवर्नरों की जो विधायिका संबंधी शक्तियां हैं वो खत्म कर देंगे। अब आपको कानून बनाने की जरूरत नहीं है, कानून बना देगा भारत का गवर्नर जनरल। और भारत में गवर्नर जनरल सबसे मजबूत वैधानिक स्थिति में आ गया। गवर्नर जनरल को असिस्ट करने के लिए अभी तक काउंसिल चल रही थी, अब एक और मेंबर आ गया जिसको कहते हैं विधि सदस्य, लॉ मेंबर आ गया। ये लॉ मेंबर क्या करता था? गवर्नर जनरल अपने एग्जीक्यूटिव जब फैसले ले रहा होता था तो इसके साथ नहीं बैठता था, लेकिन लॉ संबंधी, कानून संबंधी जब बैठकें करता था तो लॉ मेंबर उसके परिषद में होता था, ठीक है, बैठक में होता था, परिषद में स्थायी रूप से वो आगे आएगा, ठीक है। गवर्नर जनरल को एक और ताकत दी गई कि भारतीय विधि आयोग की स्थापना कीजिए, इंडियन लॉ कमीशन की स्थापना कर सकते हैं आप, कीजिए, ताकि एक सेंट्रल लीगल सिस्टम बने। और ये जो विधि आयोग बनेगा ये सारे अदालतों के ऊपर हो, वो ये उनको डायरेक्ट करे कि कैसे काम करना है। लेकिन सबसे महत्वपूर्ण बात कि 1813 में कंपनी को कहा गया था कि तुम्हारा एकाधिकार नहीं रहेगा, व्यापार कर सकते हो, ठीक है। अब 1833 आते आते तक क्या स्थिति बनी, व्यापारियों का और दबाव बढ़ गया। 1833 में इनके व्यापार वाले हिस्से को खत्म कर दिया गया, ये सिर्फ अब प्रशासनिक निकाय बन गए, ठीक है। ये बहुत बड़ा फैसला है ना, मतलब समझिए कि अभी तक कंपनी जो व्यापार करने आई थी, मुनाफा कमा रही थी, उसका मेन काम व्यापार करना था। प्रशासनिक शक्तियों को तो उसने हासिल किया था, राजनीतिक रूप से ढांचा तो उसने खड़ा किया था, धीरे धीरे उसको ब्रिटिश सरकार ने रेगुलेट करना शुरू किया।
ब्रिटिश सरकार ने कानून बनाना शुरू कर दिया कि ऐसे ऐसे चलो, ये काउंसिल है, ये एग्जीक्यूटिव है, ये वैधानिक संबंधित शक्तियां हैं। ये सब करने के बाद 1833 में आकर हुआ कि कंपनी इतनी ज़्यादा खराब स्थिति में आ गई कि उससे कहा गया कि व्यापार मत करो, बाकी जो करना है करो। तो व्यापार के गतिविधियां खत्म हो गई और सिर्फ प्रशासनिक निकाय बनकर वो रह गया। ठीक है, प्रशासनिक निकाय मतलब एडमिनिस्ट्रेशन कीजिए, लेकिन व्यापार मत कीजिए। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फैसला है और आप समझ रहे हैं कि 1806 में नेपोलियन के प्रभाव की वजह से, और मतलब नेपोलियन का प्रभाव 1813 तक 14 तक था, तो 1813 में उस दबाव में एक्ट में क्या किया गया कि एकाधिकार खत्म कर दो, और 33 में क्या किया जाएगा, क्योंकि व्यापारियों का दबाव लगातार बना हुआ है, कहा गया कि ठीक है, उस समय तो लाइसेंस के जरिए दिए थे, जाओ फ्री एंट्री है, भारत के मार्केट में घुसो और जाकर बाजार करो। तो भारत में, भारतीय बाजार में यूरोप के व्यापारियों की बिना लाइसेंस फ्री एंट्री कर दी गई। ठीक है, को ब्रिटिश कर लीजिएगा। ठीक है, बंगाल प्रेसिडेंसी को दो हिस्सों में बांट दिया गया। पहले हम तीन प्रेसिडेंसीज देखते थे, अब दो हिस्सों में बांट दिया गया बंगाल को। एक को कर दिया गया कलकत्ता यानी फोर्ट विलियम, जहां भी फोर्ट विलियम आए समझिए कलकत्ता की बात हो रही है, और दूसरा कर दिया गया आगरा। ठीक है, तो अब चार हो गए। भारत में दासता को खत्म करने के लिए प्रावधान किए गए, जैसा मैंने कहा कि वहां सुधारों का दौर चल रहा था। भारतीयों को प्रशासनिक पदों में प्रवेश करने का मौका मिला, लेकिन विरोध हुआ तो इसको लागू नहीं किया सके सका। लेकिन 1833 में ही ये प्रावधान किए गए कि किसी नस्ल के आधार पर, रंग के आधार पर, जाति के आधार पर, जन्मस्थान के आधार पर आप भारतीयों को, नेटिव को ऑफिशियल पदों पर जाने से रोकेंगे नहीं। तो एक मौका मिल गया कि भाई अब सिविल सर्विसेज में, यहाँ के प्रशासन में, यहाँ कंपनी की नौकरी में वो आ सकते हैं, लेकिन वहाँ विरोध हुआ ब्रिटेन में, तो ये पास नहीं हो सका। फाइनली 1853 में जाकर ये पास हो सका। 1853 में कंपनी के शासन को बढ़ाया गया। ध्यान दीजिए, अभी तक हम क्या पढ़ रहे थे, सत्रह सौ तिरानवे से जब चार्टर हम पढ़ रहे हैं तो क्या पढ़ रहे हैं, कंपनी के व्यापार के एकाधिकार को सत्रह सौ तिरानवे में 20 साल के लिए बढ़ाया गया। 1813 में कंपनी के व्यापार के अधिकार को बढ़ाया गया, लेकिन एकाधिकार खत्म कर दिया गया। एकाधिकार किस पर बचा? चाय और चीनी के साथ, चीन के साथ व्यापार पर। 1833 में कंपनी को कहा गया कि आपका अब व्यापार का अधिकार ही नहीं है।
आप प्रशासनिक निकाय बन के रहिए, व्यापारिक गतिविधियां आपकी खत्म हो गई। और अठारह सौ तिरपन में क्या वर्ड आ जा रहा है, जब कहा गया कि भाई प्रशासनिक निकाय हैं तो व्यापार को नहीं, कंपनी के शासन को बढ़ाया गया, लेकिन ये नहीं बताया गया कि कितने समय के लिए बढ़ाया जा रहा है। व्यापार तो बीस बीस साल के लिए बढ़ाते थे, और शासन को कितने समय के लिए बढ़ाया गया ये नहीं बताया गया। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई आपको लॉलीपॉप पकड़ाया था ब्रिटिश गवर्नमेंट ने, और अब क्या होगा, ब्रिटिश गवर्नमेंट मन ही मन तैयार है, मौका खोज रही है कि बस एक मौका मिले और मैं तुमको कहूं कि तुम्हारा शासन करने का भी अधिकार खत्म, तुम ही को खत्म कर देते हैं, अब सीधा सीधा हम राज करेंगे इस मार्केट पर। तो जी <clears throat> समझ गए, बिना किसी समय सीमा के था। गवर्नमेंट गवर्नर जनरल का पहली बार दो काउंसिल बन गया, एक तो लेजिस्लेटिव काउंसिल बन गया और एक बन गया एग्जीक्यूटिव काउंसिल। अब इस बात को समझिए, अभी तक गवर्नमेंट गवर्नर जनरल जो है उसकी एग्जीक्यूटिव काउंसिल ही थी, जिसको हम जीजी का काउंसिल बोल रहे हैं। जीजी मतलब वो दीदी वाली जीजी नहीं, गवर्नर जनरल। यहां काउंसिल क्या था, एग्जीक्यूटिव था, कार्यपालिका काउंसिल, ठीक है, एग्जीक्यूटिव की तरफ का परिषद था, कार्यपालिका परिषद। ये अब तक की स्थिति थी, लेकिन अठारह सौ तिरपन में इसको स्पष्ट तौर पर दो भाग में बांट दिया गया। एक को कहा गया लेजिस्लेटिव काउंसिल, जिसमें छह मेंबर्स थे, ठीक है, और एक को कहा गया एग्जीक्यूटिव काउंसिल जो कि चल ही रहा था। और यहां जो विधि सदस्य जिसको कहा गया था कि गवर्नर जनरल को असिस्ट करना, और वो जब विधि के मामले होते थे तभी बैठक में आता था, उसको गवर्नर जनरल की काउंसिल का सदस्य बना दिया गया, शामिल कर दिया गया, ठीक है। तो पहली बार ऐसा हुआ कि गवर्नर जनरल के विधायी और प्रशासनिक शक्तियों का बंटवारा हो जाएगा। छह सदस्यीय भारतीय या केंद्रीय विधान परिषद का गठन होगा। इस लेजिस्लेटिव काउंसिल को क्या नाम दिया गया? भारतीय विधान परिषद, ठीक है, या इसी को केंद्रीय विधान परिषद भी कहते थे। परिषद में स्थानीय प्रतिनिधित्व भी शुरू हुआ। ये एक इंपॉर्टेंट बात है कि पहली बार <clears throat> जो वहां के लोकल प्रतिनिधित्व, उसमें हर प्रोविंस से एक एक सदस्य चुनकर आने लगे और विधि सदस्य को गवर्नर जनरल की परिषद का स्थायी सदस्य बना दिया गया। तो ये है पूरी कहानी सत्रह सौ तिहत्तर से लेकर अठारह तक। मुझे उम्मीद है कि आपको ये कहानी की तरह ही समझ में आया होगा और मुझे उम्मीद है कि ये आप नहीं भूलेंगे। लेकिन अगर आपको लग रहा होगा कि इसमें समय की बर्बादी ज़्यादा हो रही है तो फिर हम इसका शॉर्ट कोई तरीका निकालेंगे, लेकिन आपको फैसला बहुमत के आधार पर होगा और फैसले में आपको कमेंट करना होगा कि इसी तरीके से आगे बढ़ें या फिर चेंज करें। चलिए आज मैं इतना ही रखते हैं आज के एपिसोड में। इस पूरे पर मैंने जो काम किया है, मतलब जो पॉइंट्स लिखे हैं सारे, ये आपको अच्छा ध्यान रखिएगा, ये किताब में नहीं मिलेगा। अब किताब में नहीं मिलेगा तो इस बात से परेशान मत हो जाइए, किताब में तो लिखा ही नहीं हुआ है, लेकिन आप पूरा भरोसा कर सकते हैं इस पर। किताब से मिलाइएगा तो बहुत सारे प्रावधान आपको दिखेंगे, बहुत सारे नहीं दिखेंगे, क्योंकि वो पूरा चेन नहीं है, एक कहानी नुमा आगे नहीं बढ़ा हुआ है। किताब मेन पॉइंट्स को जिक्र करता है, तो आप बहुत आराम से इस पर भी रिलाई कर सकते हैं। इसका पीडीएफ मैं आपको दे दूंगा, Amrit Upadhyay A M R I T U P A D H Y A Y zero zero seven. यही मेरे ये टेलीग्राम चैनल है, यही मेरे सारे हैंडल्स का पता है। इंस्टा पर भी amrit upadhyay zero zero seven है, ट्विटर पर भी amrit upadhyay zero zero seven है। इन तीनों पर आपको amrit upadhyay zero zero seven से मैं मिल जाऊंगा। तो आज इतना ही रखते हैं इस एपिसोड में। अगले एपिसोड में फिर मुलाकात होगी। उस समय हम लोग देखेंगे क्राउन का शासन और क्या-क्या महत्वपूर्ण प्रावधान अठारह सौ अट्ठावन से लेकर उन्नीस सौ सैंतालीस तक। नमस्कार, ध्यान रखिए, ठीक से पढ़ाई कीजिए। कैसा लगा कार्यक्रम ज़रूर बताइए और अपने दोस्तों के साथ शेयर भी कीजिए। नमस्कार।